हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज से हम लोग स्टार्ट करें अपने पैथोफिजियोलॉजी की यूनिट नंबर टू, जिसके अंदर आज हम लोग बात करेंगे अपने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम डिजीजेस के बारे में। यानी कि जो भी हमारी बीमारियां हैं जो कि हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेटेड हैं, उन सभी के बारे में आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। अब देखो, सबसे पहले अगर थोड़ा सा हम लोग यूनिट टू की बात करें तो यूनिट टू में आप लोग को बेसिकली तीन टॉपिक्स के बारे में पढ़ना है। यानी कि पहले आप लोग को पढ़ना है हमारे कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस के बारे में, दूसरा आप लोग को पढ़ना है रेस्पिरेटरी डिजीज के बारे में, और थर्ड आप लोग को पढ़ना है रीनल डिजीज के बारे में, यानी कि जो भी डिजीज हमारी किडनी वगैरह से रिलेटेड होंगी। तो अब देखो, वैसे तो ये कहने को तीन टॉपिक है, बट इन तीन टॉपिक्स के अंदर भी कई सब टॉपिक्स हैं, या फिर कह सकते हो कई सारी हमारे डिजीजेज हैं। जैसे कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम डिजीजेज के बारे में अंदर आप लोग को बहुत सारी डिजीज के बारे में पढ़ना है। जैसे आप लोग को हाइपरटेंशन के बारे में पढ़ना है, हार्ट फेलर यानी कि कॉन्जेस्टिव हार्ट फेलर के बारे में पढ़ना है, फिर आप लोग को पढ़ना है इस्केमिक हार्ट डिजीजेस के बारे में। अब इसके अंदर भी हमारे कई सब टाइप हो गए, जैसे आप लोग को Angina Pectoris के बारे में पढ़ना है, और Myocardial infarction हो गया, atherosclerosis हो गया, तो उन सभी के बारे में, ठीक है, मतलब जितनी भी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेटेड डिजीज हैं और जितना भी आप लोग के सिलेबस में दे रखा है, उन सभी के बारे में आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे। अब देखो, वीडियो ऑफ कोर्स बहुत ही लंबी होने वाली है क्योंकि सभी टॉपिक्स को हम लोग आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहली बात कि सभी टॉपिक्स का टाइम स्टैम्प आप लोग को वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग चाहो तो जो भी टॉपिक आप लोग को देखना है उस टाइम हिसाब उस टाइम स्टैम्प के हिसाब से आप लोग जो है उस टॉपिक को देख सकते हो। बाकी बाकी मेरा पर्सनल सजेशन ये रहेगा कि आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा मतलब ट्राई करो कि एक बार में कंप्लीट देखने की कोशिश करो। देखो, अगर आप लोग को आज तक कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का ए भी नहीं आता होगा तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप लोग को हार्ट से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं वो तो क्लियर होंगे ही। बाकी यहाँ पे जितनी भी डिजीज़ हैं, ठीक है, तो अगर आप लोगों ने अभी तक पढ़ी है नहीं पढ़ी है कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इन सभी डिजीज़ के बारे में आप लोग के जो भी डाउट्स हैं, ठीक है, वो सारे के सारे वीडियो खत्म होते होते क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी इतना पेशेंस सब में नहीं हो सकता है कि आप लोग इस वीडियो को पूरा एक बार में देखो, तो इसीलिए टाइम स्टैम्प दिया हुआ है, तो उस हिसाब से आप लोग कई पार्ट में करके इस वीडियो को देख सकते हो। बाकी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, और यहाँ पे कहना नहीं चाहिए बट फिर भी यहाँ पे ये वीडियो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम डिजीजेस के ऊपर one of the best video होने वाली है। और बस आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रख के वीडियो को देखना, ठीक है। तो हो सके तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाओ, क्योंकि उससे चीज़ें समझने में और भी ज़्यादा आसानी हो जाती हैं। बाकी हम लोग यहाँ पे अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो, अपने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम डिजीज के बारे में बात करने से पहले सबसे पहले हमें बात करनी होगी अपने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के बारे में, क्योंकि देखो, अगर हमें किसी भी सिस्टम से रिलेटेड बीमारियों के बारे में पढ़ना है तो सबसे पहले हमें उस सिस्टम की बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। अब देखो, हो सकता है कि आप लोग को ऑलरेडी भी इसके बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन पता हो, तो आप लोग चाहो तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हो। बाकी अगर आप लोगों को पता भी है और थोड़ा बहुत भूल गए हो तो इस पार्ट को आप लोग जरूर देखो, और जिनको नहीं भी पता उनको तो बहुत अच्छे से देखना है। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन लेंगे अपने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का।
तो देखो यहाँ पे जो हमारा ह्यूमन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, देखो सिस्टम कोई भी होता है तो सिस्टम ऑफ ऑर्गन्स, यानी बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के अंदर हमें देखने को मिलता है हमारा हार्ट, सबसे मेजर सबसे इंपॉर्टेंट हमारा हार्ट हो गया। उसके बाद जितनी भी हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, यानी हार्ट से हमारी बॉडी में जितनी भी ब्लड वेसल्स होती हैं, और उसके बाद जो भी हमारा ब्लड भी होता है उसको भी हम लोग यहाँ पे अपने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के अंदर इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो आप लोग समझ गए यहाँ पे हमारा ये हार्ट, ब्लड वेसल्स और ब्लड को इंक्लूड करता है। बाकी हमें मेनली बात करनी है अपने हार्ट के बारे में। तो हार्ट हमारा भाई क्या करता है, हार्ट हमारा ब्लड को पंप करता है इनटू ब्लड वेसल्स, ठीक है। यानी हार्ट हमारा ब्लड वेसल्स में ब्लड पंप करता है और ब्लड वेसल्स क्या करती हैं, उस ब्लड को हमारे पूरे बॉडी में सर्कुलेट करने का काम करती है। यानी पूरे बॉडी में जहां जहां भी जरूरत होती है वहां वहां तक पहुंचाने का काम हमारा कौन करता है, ब्लड वेसल्स। देखो एक चीज़ याद रखना, हार्ट हमारा ब्लड वेसल्स में ब्लड को पंप करता है, हमारी बॉडी में ब्लड को नहीं पंप करता है। बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करने का काम हमारी ब्लड वेसल्स करती हैं। बाकी यहाँ पे heart is the major organ of circulatory या फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, ठीक है। तो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को हम लोग यहाँ पे कभी-कभी सर्कुलेटरी सिस्टम भी बोल देते हैं, क्योंकि ये ब्लड का सर्कुलेशन करता है। ऑल्दो इसको हम लोग यहाँ पे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम बोले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि सर्कुलेटरी सिस्टम हम लोग जो है जब लिम्फेटिक और कार्डियोवास्कुलर को मिलाते हैं तो होता है। चलो वो सारा हमारा टॉपिक नहीं है, बाकी आप लोग एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझ चुके हो, ठीक है। और अब हम लोग यहाँ पे मेनली बात करते हैं अपने थोड़ा सा हार्ट के बारे में। तो बात करें हम लोग यहाँ पे हार्ट के बारे में, तो देखो कुछ बेसिक बातें तो आप सभी को पता है, जैसे कि हार्ट हमारा एक हॉलो मस्कुलर ऑर्गन होता है जो कि हमारे ब्लड को पंप करता है। बाकी हमारा कोन शेप का होता है, ठीक है, और मीडियास्टिनम में लोकेटेड होता है। मीडियास्टिनम यानी कि हमारी कह सकते हो बॉडी के बीचों बीच लोकेटेड होता है, अपर साइड। बेसिकली कुछ लोगों को लगता है कि हार्ट हमारा लेफ्ट साइड होता है, बट ऐसा होता नहीं है। लेफ्ट साइड बेसिकली क्या होता है कि जो हमारा हार्ट का जी जो कोन शेप है, ठीक है, ये थोड़ा सा हमारे लेफ्ट साइड ज़्यादा निकला होता है, जिसकी वजह से हमें लगता है कि लेफ्ट साइड होता है, जबकि हार्ट हमारा बिल्कुल बॉडी के बीचों बीच होता है। और उसके बाद इसका वेट जो है फीमेल्स में 250 ग्राम और मेल्स में थ्री हंड्रेड ग्राम, तो ये सभी पता है। मेनली हमें क्या समझना है, हमें ये समझना है कि ये जो हमारा हार्ट है आखिर ये हमारा काम कैसे करता है। तो देखो आप लोग बहुत ध्यान से यहाँ पे अब चीज़ों को देखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये चीज़ अगर आप लोग समझ गए तो आप लोग को जो भी डिजीजेज हैं आगे वो बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो देखो हार्ट को भी समझने से पहले सबसे पहले हम लोग समझते हैं अपने ब्लड वेसल्स को। तो देखो मेनली यहाँ पे जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं ये हमारी होती हैं दो टाइप की, ठीक है। तो पहली होती है हमारी आर्टरी, दूसरी होती है हमारी यहाँ पे वेन्स। अब आर्टरी और वेन्स में क्या डिफरेंस है, तो देखो आर्टरी हमारी वो ब्लड वेसल होती है जिसके अंदर हमारा फ्लो होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऑक्सीजनेटेड का मतलब क्या है कि जो ब्लड हमारा ऑक्सीजन कैरी करता है, यानी कि जिस ब्लड में ऑक्सीजन होता है वो हमारा बहता है आर्टरी में, और जो ब्लड हमारा डीऑक्सीजनेटेड होता है, ठीक है, जिसके अंदर यानी ऑक्सीजन नहीं होता है, वो हमारा फ्लो होता है वेन्स में। और जनरली क्या होता है कि आर्टरी में हम लोग जो है थोड़ा सा रेड कलर से दिखाते हैं, यानी हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड आर्टरी में फ्लो होता है, और जनरली यहाँ पे वेन्स को हम लोग जो है ब्लू कलर से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल आप लोग एक चीज़ क्लियर रखना कि वेन्स में हमारा हमेशा क्या होगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और आर्टरी में हमारा क्या होगा, हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड। लेकिन यहाँ पे दो एक्सेप्शन केस आते हैं। देखो हमारी पूरी बॉडी के अंदर कहीं भी कोई भी आर्टरी हो, हमेशा उसके अंदर हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही होगा, यानी रेड कलर का ब्लड होगा। और जो हमारी वेन्स है उसके अंदर थोड़ा सा कह सकते हो हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, यानी कह सकते हो उसको हम लोग थोड़ा सा ब्लू से दिखाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो हमारी बॉडी है उसके अंदर एक हमारी ऐसी आर्टरी होती है और एक हमारी ऐसी वेन होती है जिसमें ये केस हमारा बिल्कुल उल्टा हो जाता है, यानी कि उस हमारी आर्टरी में क्या हो जाता है डीऑक्सीजनेटेड और वेन में क्या हो जाता है ऑक्सीजनेटेड। और इस आर्टरी और इस वेन्स को हम लोग बोलते हैं पुल्मोनरी आर्टरी और पुल्मोनरी वेन्स। तो इतना बिल्कुल क्लियर है ना कि देखो आर्टरी हमारी क्या होती है जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड, और वेन्स हमारा क्या होता है जिसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड। लेकिन पुल्मोनरी आर्टरी हमारी वो आर्टरी होती है जो कि आर्टरी तो होती है लेकिन इसके अंदर होता है डीऑक्सीजनेटेड, और पुल्मोनरी वेन्स हमारी वो वेन्स होती हैं जिसके अंदर जो वेन्स तो होती हैं लेकिन इसके अंदर क्या होता है ऑक्सीजनेटेड। और इसीलिए इसको हम लोग थोड़ा सा अलग कलर से दिखा देते हैं, जैसे पुल्मोनरी आर्टरी को हम लोग थोड़ा सा वॉयलेट कलर से दिखा देते हैं और पुल्मोनरी वेन्स को ऑरेंज से, ठीक है। इसका मतलब इसके अंदर हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और इसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड। तो इतना बिल्कुल क्लियर है ना। अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं अपने हार्ट को, ठीक है। तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हार्ट के अंदर हमें देखनी है कि हार्ट के अंदर हमारे होते हैं बेसिकली चार चैम्बर्स। तो यहाँ पे देखो अगर आप लोग चारों चैम्बर को देखो तो एक दो तीन चार, ठीक है। बाकी इसको थोड़ा सा इधर साइड देखो तो ये हमारा कुछ इस तरीके से होता है, एक दो तीन चार। और इन चारों का नाम क्या होता है, तो देखो जो ऊपर के दोनों चैम्बर्स होते हैं इनको हम लोग बोलते हैं एट्रियम, और जो नीचे के दोनों चैम्बर्स होते हैं इनको हम लोग बोलते हैं वेंट्रिकल्स। अब चूंकि ये दोनों हमारे राइट साइड हैं तो इनको हम लोग क्या बोल देते हैं, ऊपर वाले को राइट एट्रियम, नीचे वाले को राइट वेंट्रिकल। देखो ऊपर वाले वेंट्रिकल्स तो ये वाला राइट है, ठीक है, तो राइट वेंट्रिकल, और ये वाला क्या हो जाएगा, ये वाला हमारा हो जाएगा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो यहाँ पे हार्ट के चारों चैम्बर्स के नाम आप लोग समझ गए ना। देखो ये ऊपर वाला राइट एट्रियम, नीचे वाला राइट वेंट्रिकल, ऊपर वाला इधर साइड में, इधर साइड में ऊपर वाला लेफ्ट एट्रियम और नीचे वाला लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये हो गए हमारे हार्ट के चारों चैम्बर्स, और यही हमारे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम करने वाले हैं। तो देखो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि हमारी बॉडी में किस तरीके से हार्ट में ब्लड आता है और किस तरीके से हार्ट हमारा बॉडी को ब्लड सप्लाई करता है। तो देखो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले हमारी जो बॉडी से ब्लड होता है, यानी कि कह सकते हो कि बॉडी से जो हमारा इम्प्योर ब्लड होता है। देखो एक चीज़ समझो, हार्ट हमारा क्या होता है, ब्लड को पंप करता है ना, तो ब्लड को पंप कब करेगा, जब बॉडी से हमारा हार्ट में ब्लड आएगा। तो बॉडी से हार्ट में जो ब्लड आता है, एक चीज़ समझना कि बॉडी से हार्ट में जो ब्लड आता है वो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे आता है, हमारा वेन्स से ही तो आएगा। हम लोगों ने क्या देखा, जो हमारी वेन्स हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, एक्सेप्ट हमारा पुल्मोनरी वेन्स। तो पुल्मोनरी वेन्स हमारा सिर्फ हार्ट के अंदर ही होती हैं, अभी हम लोग देखेंगे कैसे होती हैं। बाकी जनरली जो हमारी बॉडी से ब्लड आता है तो वो हमारा वेन्स के थ्रू आएगा। तो देखो यहाँ पे हमारी बॉडी के अंदर आ, कह सकते हो हार्ट के अंदर हमारी दो वेन्स होती हैं, एक होती है सुपीरियर वेना कावा और दूसरी होती है इन्फीरियर वेना कावा। देखो ये दोनों हमारे क्या वेन्स हैं, ऊपर वाले को सुपीरियर और नीचे वाले को इन्फीरियर वेना कावा। अच्छा, वेना कावा इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये हमारी बॉडी की सबसे बड़ी वेन होती है जो कि हमारे हार्ट के अंदर होती है। तो देखो ये ऊपर नीचे दोनों साइड क्यों है? क्योंकि देखो हार्ट हमारा बॉडी के बीचों बीच है, तो जो बॉडी के अपर पार्ट से जो ब्लड है वो हमारा सुपीरियर वेना कावा से आया, और जो इन्फीरियर यानी कि नीचे से जो ब्लड है, ठीक है, वो इन्फीरियर वेना कावा से आया। तो देखो इन दोनों से ब्लड हमारा आता कहाँ है? इन दोनों से ब्लड हमारा सबसे पहले आता है हमारे राइट एट्रियम में। देखो यहाँ पे, यहाँ से तो डायरेक्टली इस तरीके से आ गया, ठीक है। बाकी ये जो ये वाली इन्फीरियर वेना कावा है, इसकी ओपनिंग अगर आप लोग देखो तो ये देखो ये यहाँ पे इसकी ओपनिंग हो रही है, ठीक है। ये देखो ये पीछे से जाके और यहाँ पे इसकी ओपनिंग होती है। तो इन दोनों से ब्लड हमारा सबसे पहले आया हमारे राइट एट्रियम में, और राइट एट्रियम से ब्लड हमारा चला जाता है हमारे कहाँ, राइट वेंट्रिकल में, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा सुपीरियर और इन्फीरियर से हमारा राइट एट्रियम में आया, राइट एट्रियम से हमारा गया राइट वेंट्रिकल से। अब हमारा राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो कहाँ जाता है? तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड हमारा जाता है कहाँ पे, हमारे पुल्मोनरी आर्टरी में। अब पुल्मोनरी आर्टरी हम लोगों ने अभी क्या देखा, पुल्मोनरी आर्टरी हमारी बॉडी की वो आर्टरी होती है जिसके अंदर हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, और ये ब्लड हमारा क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ही तो है। तो ये हमारा जाता है हमारे पुल्मोनरी आर्टरी के अंदर। अब ये पुल्मोनरी आर्टरी के अंदर देखो ब्लड कैसे जाता है, पुल्मोनरी आर्टरी के ब्लड हमारा जाता है और उसके बाद ये देखो एक हमारा इस साइड से, ठीक है, और एक हमारा इस साइड से। ध्यान से देखना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पुल्मोनरी आर्टरी से अब जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है, जिसके अंदर हमारा कह सकते हो इम्प्योर ब्लड है, वो हमारा जाता है लंग्स के अंदर। देखो यहाँ से कहाँ जा रहा है ब्लड, देखो यहाँ से ब्लड हमारा कहाँ गया, लंग्स के अंदर। अब लंग्स के अंदर जाके क्या होता है कि जो हमारा ब्लड है, तो लंग्स उनको क्या कह, कह सकते हो कि हमारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारा कन्वर्ट कर देता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड में। और उसके बाद क्या करता है, लंग्स हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको दोबारा से हमारे हार्ट में भेजता है। अब कैसे भेजता है, तो यहाँ पे देखो लंग्स हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड को यानी कि इस ब्लड को कन्वर्ट करके हमारे चार तरीके से भेजता है, ठीक है, मतलब चार कह सकते हो, चार हमारे ब्लड वेसल्स के थ्रू भेजता है। और इन चारों का नाम क्या होता है, ये चारों हमारी होती हैं पुल्मोनरी वेन्स। और यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, पुल्मोनरी वेन्स हमारी बॉडी की इकलौती वो वेन्स होती हैं जिसके अंदर हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखना, इस चीज़ में आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि भले आर्टरी में हमारा ऑक्सीजनेटेड होता है, भले वेन्स में हमारा डीऑक्सीजनेटेड होता है, लेकिन पुल्मोनरी आर्टरी और पुल्मोनरी वेन्स के केस में ये चीज़ उल्टी हो जाती है। तो यहाँ से देखो हमारे लंग्स की, देखो एक चीज़ समझना, इसका नाम पुल्मोनरी क्यों है, क्योंकि ये हमारे लंग्स तक ब्लड लेके जा रही है और लंग्स से ब्लड लेके आ रही है। यानी देखो जो हमारे पुल्मोनरी आर्टरी है वो क्या कर रही है, वो हमारे हार्ट से लंग्स तक ब्लड लेके जा रही है, और जो पुल्मोनरी वेन्स हैं वो क्या कर रही हैं, हमारे लंग्स से हार्ट तक ब्लड लेके आ रही हैं, ठीक है। तो जो हमारा लंग्स है, तो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड की है, ठीक है, वो हमारा पुल्मोनरी वेन्स, देखो अब ये हमारी चार वेन्स होती हैं, एक दो तीन चार, और इन चारों की ओपनिंग कहाँ होती है, इन चारों की ओपनिंग हमारी होती है जो है हमारे लेफ्ट एट्रियम के अंदर। ध्यान से सुनना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर आप लोग देखो तो जो लेफ्ट एट्रियम है इसके अंदर हमारा क्या होता है, लेफ्ट एट्रियम के अंदर होता है हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। तो इन चारों से हमारा ब्लड आया लेफ्ट एट्रियम के अंदर, और लेफ्ट एट्रियम से हमारा ब्लड गया हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, ठीक है। और लेफ्ट वेंट्रिकल से हमारा ब्लड कहाँ पे गया, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड गया हमारा ऑल्टा के अंदर, ठीक है। अभी ऑल्टा क्या होता है? ऑल्टा सिंपली हमारी आर्टरी होती है जो कि हमारे हार्ट में देखने को मिलती है, और ये हमारी बॉडी की सबसे बड़ी आर्टरी होती है। देखो सिंपल है, वेना कावा क्या होता है? हमारे बॉडी की सबसे बड़ी वेन होती है, और ऑल्टा क्या होती है? हमारी बॉडी की सबसे बड़ी आर्टरी होती है। और बाकी इनके अंदर सिंपली वेना कावा के अंदर हमारा डीऑक्सीजनेटेड और आर्टरी के अंदर हमारा, ऑल्टा के अंदर हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। तो ऑल्टा से क्या होता है? अब ऑल्टा से ब्लड हमारा पूरी बॉडी के अंदर सप्लाई होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तो ऊपर साइड हमारे ऑल्टा की तीन ओपनिंग होती है, तो यहाँ से ब्लड हमारा बॉडी के अपर पार्ट्स में जाता है, और बाकी यहाँ पे नीचे भी हमारा ऑल्टा की एक ओपनिंग होती है, यहाँ से ब्लड हमारा बॉडी के सारे लोअर पार्ट्स में जाता है। तो इतना आई होप कि आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। देखो एक चीज़ बिल्कुल आप लोगों को समझ लेनी है कि जो हमारा राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल है, इसके अंदर होते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। देखो इसको इसीलिए इसको मैंने थोड़ा सा ब्लू से दिखाया। और जो हमारा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसके अंदर होते हैं हमारे ऑक्सीजनेटेड ब्लड, इसको इसीलिए मैंने रेड से दिखाया है, ठीक है। यहाँ से ब्लड हमारा जाता है ऑल्टा के अंदर, और राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल में हमारा ब्लड आता है जो है वेना कावा से, ठीक है। यहाँ में ब्लड आता है और यहाँ से ब्लड जाता है, ठीक है। यानी हमारी पूरी बॉडी से जो ब्लड आता है वो हमारा आता है कह सकते हो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल में, और जो हमारी पूरी बॉडी को ब्लड जाता है वो हमारा जाता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के थ्रू, ठीक है। आई होप कि आप लोग को बिल्कुल इतना क्लियर हो गया होगा, ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। तो अब यहाँ पे देखो हम लोग थोड़ा सा एक और भी चीज़ों को डिस्कस करें तो हार्ट की जो हमारी ऊपर की जो लेयर होती है, ठीक है, यानी कह सकते हो ये जो हार्ट की आप लोग को वॉल दिख रही है ऊपरी, तो ये भी हमारी जो है तीन, मतलब कह सकते हो तीन लेयर से मिलकर बनी होती है। यानी इस वॉल को अगर हम लोग जूम करके देखें तो यहाँ पे ये हमारी तीन लेयर से मिलकर बनी होती है। तो जो सबसे अंदर की लेयर होती है, ठीक है, सबसे इनर लेयर होती है, इसको हम लोग बोलते हैं एंडोकार्डियम। जो बीच की लेयर होती है इसको हम लोग बोलते हैं मायोकार्डियम। और ये देखो ये हमारी सबसे मोटी लेयर होती है, सबसे इंपॉर्टेंट कह सकते हो हमारी मायोकार्डियम होती है। और ये मायोकार्डियम आप लोग ध्यान रख लेना, ये अभी आप लोग को बहुत बार देखने को मिलने वाला है। और उसके बाद जो सबसे अपर लेयर होती है, सबसे मतलब कह सकते हो बाहर की जो लेयर होती है, उसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डियम। और पेरिकार्डियम के अंदर हमारा एक टाइप होता है एपिकार्डियम, ठीक है। ये हमारी दो टाइप की होती है, तो उसी के अंदर एक हमारा होता है एपिकार्डियम। तो कभी-कभी आप लोग को ये एपिकार्डियम नाम से भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन एपिकार्डियम आप लोग को पता होना चाहिए कि ये हमारा पेरिकार्डियम का एक टाइप है, ठीक है। तो ये हमारी सबसे बाहर वाली लेयर हो गई, और ये हमारी बीच वाली, और ये हमारी सबसे अंदर वाली, और ये तीनों क्या है, हार्ट की लेयर है जो कि हमारे इस तरीके से होती हैं। तो आई होप कि आप लोग को यहाँ पे इस ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गए होंगी। बाकी आप लोग जो है एक बार इस फिगर में भी देख सकते हो कि देखो यहाँ पे क्या है, इन वेन इस ये हमारा सुपीरियर और ये हमारी इंफीरियर वेना कावा, यहाँ से हमारा ब्लड आता है, ठीक है। राइट एट्रियम से हमारा जाता है राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से जाता है हमारा वेना ओ पुल्मोनरी आर्टरी में, पुल्मोनरी आर्टरी से जाता है हमारा लंग्स में, ठीक है। लंग्स से हमारा ब्लड वापस आता है हमारे पुल्मोनरी वेन से, पुल्मोनरी वेन से आता है लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर ब्लड हमारा जाता है ऑर्टा में, और ऑर्टा से हमारा ब्लड जो है पूरी बॉडी के अंदर सप्लाई हो जाता है। इस तरीके से हमारे ब्लड की सप्लाई हमारा हार्ट जो है पूरी बॉडी में करता है। आई होप कि आप लोग को ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गए होंगी, बहुत ज़रूरी है समझना।
तो अब हम लोग यहाँ पे अपने कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस के बारे में बात थोड़ा सा कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे वही चीज़ है कि जो मैंने आप लोग को बताया कि हमारे हार्ट की अंदर जो है तीन लेयर होती हैं, जैसे पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और एपिकार्डियम, ठीक है। ये हमारी सबसे ऊपर वाली हो गई और ये हमारी बीच वाली है, हमारी सबसे इनर हो गई। बाकी चैम्बर्स वही चीज़ है कि हमारे हार्ट के अंदर चार चैम्बर्स होते हैं, right atrium, left atrium, right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल। सब चीज़ें आप समझ चुके हो। अब हम लोग बात करते हैं अपने कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस के बारे में, ठीक है, जो कि हमारा मेन टॉपिक है। तो यहाँ पे देखो, अगर हम लोग बात करें अपने कार्डियोवास्कुलर डिजीज की, तो इसका मतलब क्या है कि यानी कि जो भी ऐसे हमारी डिजीजेज, जो भी बीमारियां हैं जो कि हमारे हार्ट और ब्लड वेसल से रिलेटेड है, यानी अगर हमारे हार्ट और ब्लड वेसल में कोई भी बीमारी हो जाती है तो उसी को हम लोग यहाँ पे कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस का नाम दे देते हैं। अब यहाँ पे देखो, जो हमारी वैसे मतलब इनके अलावा भी बहुत सारी डिजीज हो सकती हैं, लेकिन जो सबसे मोस्ट कॉमन है, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं, वो हमारी ये सारी डिजीजेस होती हैं। जिसमें पहला हो जाता है Hypertension, दूसरा हो जाता है Congestive heart failure, और फिर हमारा हो जाता है Ischemic Heart Disease. अब देखो, इसी के अंदर हमारे कुछ टाइप्स हो जाते हैं। जैसे ये सारी हमारी कुछ अलग सी डिजीज नहीं है, बल्कि हमारे Ischemic Heart Disease का ही एक टाइप है, जैसे Angina Pectoris, Myocardial Infarction, Atherosclerosis. तो इन सभी के बारे में अब हम लोग को बहुत डिटेल में बात करनी है, ठीक है, और अब हम लोग यहाँ पे बहुत अच्छे से बात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने Hypertension के बारे में। तो यहाँ पे देखो, जो हमारा Hypertension है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये जो हमारा टर्म है Hypertension, इसका मतलब होता है हमारे यहाँ पे हाई ब्लड प्रेशर। अब देखो यहाँ पे Hypertension अगर हम लोग देखना चाहते तो हाइपर का मतलब हो गया हाई, और टेंशन का मतलब ही होता है प्रेशर। अब चूंकि हम लोग इसको बात कर रहे हैं अपने हार्ट के बारे में, तो हमारा हार्ट में, सॉरी कह सकते हो कार्डियोवास्कुलर के बारे में, तो हमारा हाई ब्लड प्रेशर हो गया, सिंपल है। अच्छा, यहाँ पे हाई ब्लड प्रेशर समझने से पहले आप लोगों को समझना होगा कि ब्लड प्रेशर क्या होता है और क्यों होता है। देखो ब्लड प्रेशर हमारा क्या होता है, pressure exerted by blood on the wall of blood vessels. यानी कि देखो ये जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, तो जब हमारा ब्लड यहाँ पे फ्लो होता है, तो देखो जब हमारा ब्लड फ्लो हो रहा है तो इसकी जो वॉल्स हैं इनके अंदर कुछ प्रेशर भी तो लगा रहा होगा। तो जो प्रेशर हमारा वॉल्स पे लगा रहा है, इसी प्रेशर को हम लोग बोलते हैं ब्लड प्रेशर। अच्छा, यहाँ पे आप लोग के माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि आखिर ये हमारा जो ब्लड है ये प्रेशर लगा ही क्यों रहा है, यानी कि इतनी भी इसको क्या जरूरत पड़ रही है कि हमारा प्रेशर लगाना पड़ रहा है इसको, या फिर ब्लड प्रेशर क्यों ही होता है, मतलब क्या ज़रूरत है इस ब्लड प्रेशर की। तो देखो एक चीज़ समझो आप लोग कि जैसे हमारा जो हार्ट है उसको हमारी ब्लड सप्लाई बहुत जगह करनी होती है। मतलब ऐसा तो है नहीं कि जो हमारा हार्ट है, ठीक है, उसको सिर्फ अपने आसपास ब्लड सप्लाई करनी है, उसको पूरी बॉडी के अंदर ब्लड सप्लाई करनी है। अब जैसे एक बहुत ही सिंपली आप लोग समझ सकते हो कि मान लो ये हमारा हार्ट है और इसको हमारी ऊपर की तरफ भी तो ब्लड सप्लाई करनी है। अब अगर मान लो इसके अंदर प्रेशर नहीं होगा, ठीक है, अगर हमारा ब्लड प्रेशर नहीं होगा हमारे वेसल्स के अंदर, ठीक है, तो हमारा जो ब्लड है वो हमारा ज़्यादा दूर तक पहुंच ही नहीं पाएगा। देखो एक चीज़ समझो कि जितना ज़्यादा प्रेशर होगा उतना ही ज़्यादा दूर तक हमारा ब्लड की सप्लाई हो सकती है, ठीक है। तो एक नॉर्मल प्रेशर मेंटेन होना भी बहुत ज़रूरी है। तो देखो उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल ब्लड प्रेशर। और जब वही प्रेशर हमारा कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, नॉर्मल से कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उसी को हम लोग बोल देते हैं हाई ब्लड प्रेशर या फिर Hypertension.
अब यहाँ पे देखो, it is a chronic medical condition that arises when blood pressure is abnormally high, ठीक है, यानी कि जब हमारा ब्लड प्रेशर जो है बहुत लंबे टाइम तक हाई रहता है उसी को हम लोग बोलते हैं HYPERTENSION. देखो क्रॉनिक का मतलब होता है लॉन्ग टाइम, ठीक है। ये नहीं होता है कि मान लो कभी आप लोगों ने नापा, आप लोगों का ब्लड प्रेशर अचानक से बहुत हाई हो गया तो आप लोगों ने बोल दिया HYPERTENSION हो गया, नहीं, उसको नहीं बोलते हैं। HYPERTENSION का मतलब है जब बहुत लंबे समय तक, ठीक है, आप लोग का ब्लड जो है प्रेशर हाई रहता है उसी को बोलते हैं HYPERTENSION. बाकी हम लोग बात करें तो it occurs when blood vessels get narrowed and cause blood to exert more pressure on heart's wall. अच्छा, यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे HYPERTENSION के अंदर है और यही चीज़ हमारे पूरे HYPERTENSION का बेस है। देखो एक चीज़ समझना, हमारा ब्लड प्रेशर सिर्फ दो कंडीशन में ही बढ़ सकता है, ठीक है। पहले कंडीशन क्या होती है कि या तो हमारा जो वेसल्स हैं, ठीक है, तो वो हमारी नैरो हो जाए, यानी कि देखो सिंपली बात है कि मान लो हमारा ये ब्लड वेसल का नॉर्मल साइज है, यहाँ पे ब्लड हमारा आसानी से फ्लो कर रहा है, लेकिन अगर किसी कंडीशन की वजह से ये जो ब्लड वेसल्स हैं ये हमारी नैरो हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पे इस केस में क्या हो सकता है, जो हमारा, अच्छा एक चीज़ बिल्कुल सिंपली समझो कि मान लो कोई चीज़ है, ठीक है, और उसको फ्लो होने के लिए मान लो इतना इतनी जगह मिल रही तो आराम से फ्लो हो रहा है, और वही जगह अगर इतनी कम हो जाएगी तो वहाँ पे क्या होगा, उसके अंदर प्रेशर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। देखो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा इसको सिंपली कह सकते हो कि जैसे मान लो हमारी पानी की जो पाइप होती है, आप लोगों ने खुद भी किया होगा कि पानी की पाइप जब नॉर्मली होती है तो हमारा नॉर्मल कह सकते हो प्रेशर से हमारा पानी निकलता है, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हम लोग काफ़ी प्रेशर बढ़ाने के लिए पाइप को थोड़ा सा दबा देते हैं आगे से, ठीक है। तो हम लोग जैसे ही पाइप को दबाते हैं तो क्या होता है, पानी का प्रेशर हमारा काफ़ी दूर तक चला जाता है, यानी काफ़ी बढ़ जाता है। तो वही चीज़ है कि अगर हमारी ब्लड वेसल्स नैरो हो गई तो प्रेशर ऑटोमेटिकली हमारा बढ़ जाएगा। तो एक कंडीशन तो हमारी ये हो सकती है, और दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि जो हमारा ब्लड वेसल है, ठीक है, तो मान लो ये हमारी ब्लड वेसल्स है और ये हमारा ब्लड का अमाउंट है जो कि इस ब्लड वेसल में एंटर हो रहा है, ठीक है, नॉर्मल ब्लड अमाउंट है। तो यहाँ पे देखो चलो ठीक है, इतना हमारा अमाउंट है, इतना एंटर हो रहा है, आराम से फ्लो हो रहा है, लेकिन अगर ये हमारा ब्लड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो जाए, ठीक है, यानी कि अगर हमारा जो कह सकते हो कि अभी इसको भी ऐसे समझ सकते हो कि मान लो जैसे हम लोग जो पाइप ले रहे हैं, ठीक है, तो उसमें मान लो कि पहले हम लोगों ने किसी बहुत ही छोटी पाइप से उसको कनेक्ट किया जिसमें बहुत कम पानी आ रहा है, तो उसका प्रेशर ऑलरेडी बहुत कम होगा। लेकिन अगर हम लोग इसी पाइप को बहुत ही हाई मान लो किसी मोटर से कनेक्ट कर दें जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा आ रहा हो, पानी का अमाउंट बहुत ज़्यादा हो, तो हमारा प्रेशर ऑलरेडी बढ़ जाएगा। यानी कि हमारा ब्लड प्रेशर दो कंडीशन में बढ़ सकता है, या तो हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो हमारी नैरो हो गई हों, और या तो जो हमारा ब्लड वॉल्यूम है वो हमारे यहाँ पे बढ़ गया हो। अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन होती है तो हमारा जो ब्लड प्रेशर है वो हमारा बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिखा है कि it occurs when blood vessels get narrowed, यानी कि जब हमारी ब्लड वेसल्स बहुत ही नैरो हो जाती हैं and cause blood to exert more pressure on heart wall, ठीक है। और यहाँ पे इसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारा वेसल की वॉल है, ठीक है, उसकी वजह से हमारा ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है। बाकी heart and blood vessels can tolerate high blood pressure for months and years, but eventually high blood BP ended up damaging walls of heart and leads to heart failure. देखो एक चीज़ समझना कि जो हमारा हार्ट है, ठीक है, और जो हमारा ब्लड वेसल्स हैं, ये हमारी इतनी कैपेबल होती हैं कि अगर मान लो काफ़ी दिनों तक, जैसे महीनों तक या फिर सालों तक भी अगर ब्लड प्रेशर हाई है तो ये उसको मैनेज कर सकती है, यानी कि उसको कह सकते हो सह सकती हैं, ठीक है, हैंडल कर सकती हैं। लेकिन एट लास्ट में क्या होता है, जब हमारा ब्लड प्रेशर काफ़ी लंबे टाइम तक हाई चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, तो एट लास्ट में क्या होता है कि वो हमारी जो ब्लड वेसल्स की वॉल है या फिर कह सकते हो जो हमारा हार्ट है, ठीक है, उसको यहाँ पे एट लास्ट में काफ़ी डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है एट लास्ट में जो हमारा हार्ट है वो हमारा फेल हो जाता है। अब देखो हार्ट फेलर के बारे में भी हमें जो है नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ना है, ठीक है, तो हम लोग वहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे क्या चीज़ें होती हैं। और बाकी हम लोग थोड़ा सा अगर एक मतलब थोड़ा सा एक चीज़ें को देखें तो as per the World Health Statistics approx 1.5 billion adult population across the world is suffering from hypertension. देखो 1.5 बिलियन बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है, ठीक है, यानी कि हमारे पूरे वर्ल्ड में इतने एडल्ट पीपल हमारे क्या कर रहे हैं कि हमारे HYPERTENSION से सफ़र कर रहे हैं, ठीक है। तो अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है कि इतने ज़्यादा लोगों को ये बीमारी है, तो देखो ऐसा है ना कि HYPERTENSION की भी कई स्टेजेस होती हैं। जैसे सबको यहाँ पे इतना एक्सट्रीम HYPERTENSION नहीं होता है, कुछ लोग काफ़ी लो स्टेज में होते हैं जो कि इतना हार्मफुल नहीं होता है। तो यहाँ पे अब हम लोग थोड़ा सा समझते हैं अपने HYPERTENSION की स्टेजेस को, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बात करें अपने स्टेजेस ऑफ HYPERTENSION के बारे में। तो देखो यहाँ पे एक चीज़ समझो, HYPERTENSION का मतलब क्या है, हाई ब्लड प्रेशर। अब देखो HYPERTENSION की स्टेजेस जानने के लिए सबसे पहले आप लोगों को ये तो पता होना चाहिए कि अब नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है। जैसे जब नॉर्मल आप लोग को पता होगा तभी तो आप लोग ये बता पाओगे कि हाई कितना है। तो यहाँ पे देखो एक चीज़ तो पता होती है आप लोगों में से कई लोगों को कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर हमारा कितना होता है, one twenty by eighty M M of H G. लेकिन आखिर मतलब ये होता क्या है, वन ट्वेंटी क्या होता है, एट्टी क्या होता है। तो देखो यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा आप ध्यान से समझना, ठीक है, कि जैसे ये जो हमारा हार्ट होता है, तो अभी हम लोगों ने चलो बहुत आसानी से देख लिया कि हमारा हार्ट में क्या होता है, राइट एट्रियम से ब्लड हमारा जब चला जाता है राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से ब्लड हमारा जाता, चला जाता है पुल्मोनरी आर्टरी में। बाकी यहाँ पे इस साइड हम लोग देखें तो यहाँ पे हमारा लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा में। लेकिन क्या ये इतनी आसानी से चला जाता है, मतलब ये अपने आप ही चला जाता है हमारा ब्लड? नहीं, बिल्कुल भी अपने आप नहीं जाता है। तो ये कैसे जाता है, तो इसी चीज़ को हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। देखो सबसे पहले क्या होता है कि जैसे एक चीज़ आप लोग समझो कि जैसे जब हमारा राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, उसी टाइम हमारा लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी ट्रांसफर होता है। तो ये कैसे होता है, देखो सबसे पहले क्या होता है कि जो हमारा राइट एट्रियम है और राइट <clears throat> लेफ्ट एट्रियम है, ठीक है, यानी जो दोनों एट्रियम है ये हमारे क्या करते हैं, ये हमारे करते हैं कॉन्ट्रैक्ट। देखो इस चीज़ को बिल्कुल ऐसे समझो कि ये दोनों क्या है, अभी ये दोनों हमारा ब्लड से फुलफिल है, यानी अभी हमारा वेंट्रिकल्स में कोई भी ब्लड नहीं है, यानी कह सकते हो सिर्फ हमारा एट्रियम में, कह सकते हो यहाँ पे ये हमारा ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और यहाँ पे हमारा ऑक्सीजनेटेड है, ठीक है।
तो इन दोनों से ब्लड को अगर हमारा राइट वेंट्रिकल में भेजना है और लेफ्ट वेंट्रिकल में भेजना है तो यहाँ पे क्या होगा, इनको थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो ये दोनों जब थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्शन मतलब आप लोग कह सकते हो कि थोड़ा सा पिचकना, ठीक है, थोड़ा सा दबना। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो दोनों एट्रियम्स हैं ये हमारे करते हैं मतलब थोड़ा सा दब जाते हैं। तो इनकी वजह से क्या होता है, जब ये दबते हैं, ठीक है, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उसकी वजह से जो हमारा ब्लड है वो हमारा इन दोनों से ट्रांसफर हो जाता है कहाँ, हमारे राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल में, ठीक है। तो इस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन। एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन मतलब क्या होता है कि जब हमारा एट्रियम से ब्लड हमारा वेंट्रिकल में जाता है तो एट्रियम हमारे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से वेंट्रिकल्स में ब्लड जाता है। अब देखो एक चीज़ आप लोग को पता है कि इन वेंट्रिकल से भी ब्लड हमारा कहाँ जाता है, देखो राइट वेंट्रिकल से जाता है हमारा पुल्मोनरी आर्टरी में और लेफ्ट एट्रियम से हमारा कहाँ जाता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से हमारा ऑल्टा में। तो अब यहाँ पे ऑल्टा और पुल्मोनरी आर्टरी में अगर ब्लड भेजना है तो अब हमारे वेंट्रिकल्स को भी तो कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, यानी वेंट्रिकल से कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा इन दोनों में ब्लड जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेज में क्या होता है, नेक्स्ट स्टेज में ये जो हमारा वेंट्रिकल्स में ब्लड है, ठीक है, यानी देखो राइट वेंट्रिकल में हमारा कौन सा है, डीऑक्सीजनेटेड, और लेफ्ट वेंट्रिकल में हमारा कौन सा है, ऑक्सीजनेटेड। तो ये हमारा जाएगा ऑल्टा में और ये हमारा जाएगा पुल्मोनरी आर्टरी में। तो यहाँ पे क्या होता है, अब ये दोनों हमारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यानी ये दोनों थोड़ा सा पिचकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा दबते हैं। <laughs> I know बहुत ही थोड़ा सिली वर्ड लग रहा है, बट कुछ लोगों को नहीं समझ में आता है, उनके लिए बोल रहे हैं, ठीक है। बाकी कॉन्ट्रैक्शन आप लोग समझ रहे होगे। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये हमारा जाता है लेफ्ट, यहाँ पे हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल टू ऑल्टा। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये हमारे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो लेफ्ट वेंट्रिकल से हमारा ब्लड जा रहा है ऑल्टा में और राइट वेंट्रिकल से हमारा ब्लड जा रहा है पुल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है। यहाँ पे देखो यहाँ से ब्लड हमारा जा रहा है पुल्मोनरी में और यहाँ से हमारा जा रहा है ब्लड ऑल्टा में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इस स्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन। यानी सबसे पहले हमारा होता है एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन और फिर हमारा होता है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन और इसके बाद हमारा होता है कंप्लीट जो है रिलैक्सेशन। यानी देखो अभी क्या होंगे, अभी इन दोनों स्टेप के बाद हमारा जो वेंट्रिकल्स हैं वो यहाँ पे दोबारा से पूरी तरीके से रिलैक्स हो जाएंगे, यानी पूरी तरीके से हमारे दोनों वेंट्रिकल्स आपस में कह सकते हो कंप्लीट रिलैक्सेशन की स्टेप होती है हमारे इन दोनों के बाद। तो यहाँ पे कह सकते हो हमारी तीन स्टेप हमें देखने को मिलती है जब भी हमारा ब्लड ट्रांसफर होता है। पहला होता है एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन, दूसरा होता है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन और थर्ड होता है हमारा यहाँ पे कंप्लीट रिलैक्सेशन। अब यहाँ पे देखो जो हमारा कॉन्ट्रैक्शन है ना, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं सिस्टोल, और रिलैक्सेशन है इसको हम लोग बोलते हैं डायस्टोल। तो यहाँ पे देखो जो हमारा ब्लड प्रेशर है वो हमारा दो टाइप का होता है। पहला होता है हमारा यहाँ पे सिस्टोलिक बीपी और दूसरा होता है हमारा यहाँ पे डायस्टोलिक बीपी। तो सिस्टोलिक बीपी आप लोग समझ गए ना कि वो ब्लड प्रेशर जो कि हमारा कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे होता है, यानी कि जब हमारे एट्रियम और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उस टाइम जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं सिस्टोलिक बीपी। और जो ब्लड प्रेशर हमारा जब ये दोनों हमारे रिलैक्स होते हैं, ठीक है, यानी रिलैक्सेशन के टाइम जो ब्लड प्रेशर होता है उसको हम लोग बोलते हैं डायस्टोलिक बीपी। तो देखो सिंपल सी बात है कि जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो बीपी थोड़ा ज़्यादा होगा और जब हमारा रिलैक्सेशन होगा तो बीपी थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा। तो रिलैक्सेशन सिस्टोलिक मतलब कह सकते हो कॉन्ट्रैक्शन के टाइम हमारा नॉर्मल सिस्टोलिक बीपी जो होता है वो होता है हमारा लेस देन और equal to 120 mm of Hg, यानी 120 या फिर उससे कम, थोड़ा सा कम अगर है, ठीक है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा अगर कम है तो उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल सिस्टोलिक बीपी। और अगर इस 80 या फिर उससे थोड़ा सा कम है तो उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल डायस्टोलिक बीपी। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे नॉर्मल ब्लड प्रेशर, आप लोग समझ गए, ठीक है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना, 120 by eighty M M of H G. अब ऑल तो देखो एक चीज़ आप लोग को थोड़ा सा अगर पता हो कि आजकल ना थोड़ा सा क्या है कि लाइफस्टाइल हमारी इस तरीके से चेंज हो चुकी है, स्ट्रेस हमारी लाइफ में इस तरीके से मॉडिफाई हो चुका है कि हम लोग जो है 130 बाई जो है 80 या फिर 130 by 90 M M of H G को भी नॉर्मल ही कंसिडर करते हैं। बट फिर भी ये एक आइडियल वैल्यू होती है कि 120 बाई 80 है तो हमारा ब्लड प्रेशर एकदम नॉर्मल है। तो ये हो गया नॉर्मल। अब देखो सिंपल सी बात है कि भाई इस नॉर्मल से अगर जैसे जैसे बढ़ना चालू होगा तभी हम लोग बोलेंगे कि HYPERTENSION की स्टेज डेवलप हो रही है। तो सबसे पहली स्टेज आती है हमारी प्री HYPERTENSION, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि HYPERTENSION एक्चुअल में नहीं होता है लेकिन HYPERTENSION डेवलप हो रहा होता है। तो यहाँ पे इसकी हमारा सिस्टोलिक बीपी की वैल्यू होती है 120 टू 139, ठीक है, यानी प्री HYPERTENSION में इतनी बीपी होती है सिस्टोलिक, और डायस्टोलिक हो जाती है हमारी 80 टू 89। अब उसके बाद आती है हमारी स्टेज नंबर 1, यानी यहाँ पे हमारा HYPERTENSION डेवलप हो चुका होता है, स्टेज 1 का होता है, ठीक है, यानी बहुत खतरनाक भी नहीं होता लेकिन अच्छा तो बिल्कुल नहीं होता है। तो यहाँ पे हमारा बीपी जो है वैल्यू हो जाती है 140 से 160 और 90 से कह सकते हो लगभग 100 के बीच में। और फिर आता है हमारा सबसे सीवियर स्टेज नंबर सेकंड, यानी यहाँ पे जो हमारा बीपी है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाता है। इसकी वजह से हार्ट अटैक वगैरह के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ये हो जाता है हमारा अगर हमारी बीपी 160 से भी पार चली जाती है, ठीक है, और सिस्टोलिक और डायस्टोलिक की बात करें तो हमारी ये 100 से भी पार चली जाती है। तो ये हो जाता है हमारे यहाँ पे स्टेज नंबर 2, जो कि बहुत ही सीवियर कंडीशन हो जाती है HYPERTENSION की। तो ये होते हैं हमारी स्टेजेस ऑफ HYPERTENSION. अब देखो वही चीज़ यहाँ पे कि जैसे हमारा यहाँ पे लिखा हुआ 1.5 बिलियन एडल्ट, तो यहाँ पे सबको हमारे स्टेज 2 नहीं होता है, कुछ को हमारे स्टेज 1 होता है, कुछ हमारे प्री HYPERTENSION में भी होते हैं। तो लेकिन एक बार कह सकते हो कि लगभग इतने पीपल आज के दिन में हमारे पूरे वर्ल्ड में HYPERTENSION के खतरे में हैं, यानी बहुत एक कॉमन बीमारी हो चुकी है आज के दिन में, ठीक है। क्योंकि देखो भाई सबसे कॉमन रीजन है ना इसका स्ट्रेस, ठीक है, तो स्ट्रेस की वजह से HYPERTENSION बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ जा रहा है। अभी हम लोग इसके रीजन्स में देखेंगे। बाकी यहाँ पे टाइप्स ऑफ HYPERTENSION की बात करें तो HYPERTENSION को हम लोग यहाँ पे दो टाइप में क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला हो गया प्राइमरी, दूसरा हो गया सेकेंडरी। अब ये प्राइमरी सेकेंडरी क्या है, तो देखो बहुत ही सिंपल है। प्राइमरी HYPERTENSION क्या होता है, इसको हम लोग सबसे पहली बात जो है एक और नाम से जानते हैं एसेंशियल HYPERTENSION. और देखो एक चीज़ समझना कि अगर मान लो किसी को भी HYPERTENSION होता है तो मान लो पूरे वर्ल्ड में अगर 100 लोगों को HYPERTENSION हो रहा है, मतलब कहीं भी मान लो 100 लोगों को हो रहा है, तो उसमें से पंचानवे यानी कि 95 लोगों को जो है प्राइमरी HYPERTENSION ही होता है, यानी 95% people with high BP suffered with primary. अब यहाँ पे इसके अंदर सबसे मेन खासियत क्या होती है, इसको प्राइमरी क्यों बोला जाता है?
बेसिकली प्राइमरी HYPERTENSION में क्या होता है, generally causes behind this are unidentified, yes, and this is the major important thing, ठीक है, कि भाई HYPERTENSION क्या होता है ना, ये हमारी एक ऐसी बीमारी है जिसके पीछे हम लोग कोई एग्जैक्ट रीजन नहीं बता सकते कि हाँ इसी चीज़ की वजह से हो रहा है, और यही इसकी सबसे कह सकते हो बेकार बात है, ठीक है। यानी HYPERTENSION अगर किसी को डेवलप भी हो रहा है तो हम लोग एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि इसके पीछे एक्चुअली क्या रीजन है, मतलब इसके पीछे कोई एग्जैक्ट कॉज बता पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, और ये हमारा हो जाता है प्राइमरी। और फिर हमारा आ जाता है सेकेंडरी, ठीक है, जो कि बहुत ही थोड़ा सा लेस कॉमन होता है। और secondary hypertension is often arised by other medical condition such as kidney, artery, heart और एंडोक्राइन सिस्टम डिसऑर्डर। यानी कि अगर मान लो हमारे किडनी में कोई डिजीज हो गई, हमारे आर्टरी में कोई प्रॉब्लम है, हार्ट में कोई और भी प्रॉब्लम है, या फिर हमारे एंडोक्राइन सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है, तो उस टाइम अगर कोई प्रॉब्लम हमारे, अ, बीपी को बढ़ाती है तो उसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी HYPERTENSION. यानी हम लोग कह सकते हैं कि जो है it's less common than primary hypertension, affecting five to ten percent of hypertensive patients. यानी कि देखो लगभग पंचानबे परसेंट में तो प्राइमरी HYPERTENSION ही होता है जिसके पीछे का रीजन हमें नहीं पता है, बाकी कुछ जो बच जाते हैं वो हमारे इसमें आ जाते हैं जिसके पीछे हमें थोड़ा बहुत रीजन कह सकते हो मालूम होता है, यानी इसके पीछे कुछ और बीमारी होती है जिसकी वजह से ये डेवलप हो जाता है, और ये हमारे यंगर पीपल में मोर कॉमन होता है, ठीक है। तो बिल्कुल अगर सिंपली आप लोग याद रखो तो प्राइमरी का हमें कॉज नहीं पता है और जनरली का हमें सेकेंडरी का हमें कॉज थोड़ा सा पता होता है। और अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने जो है एटियोलॉजी या फिर कॉजेज ऑफ HYPERTENSION के बारे में। अब देखो यहाँ पे इस चीज़ को समझने से पहले आप लोग को समझना होगा हमारे पैथोजेनेसिस ऑफ HYPERTENSION, ठीक है। यानी सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमारा HYPERTENSION का क्या मैकेनिज्म होता है और उसके बाद हम लोग देखेंगे रीजंस क्या क्या होते हैं, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ आप लोग समझोगे ना तो वो चीज़ आप लोग को ज़्यादा इजीली समझ में आएगी। अब देखो पैथोजेनेसिस, सबसे पहले इस वर्ड को आप लोग बिल्कुल अपने दिमाग में फिट कर लो, ठीक है। ये पैथोजेनेसिस का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है सिंपली मैकेनिज्म, यानी कि कोई भी जो हमारी बीमारी है वो हमारी किस तरीके से डेवलप हो रही है उसी को हम लोग बोलते हैं पैथोजेनेसिस। तो देखो pathogenesis of hypertension is often often multifactorial and complex, यानी कि जो HYPERTENSION है, जैसा कि हमें पता है कि भाई जब इसके पीछे हमें कोई एग्जैक्ट रीजन पता ही नहीं चल पा रहा है, ठीक है, तो इसका जो कह सकते हो कि जो पैथोजेनेसिस है मैकेनिज्म है वो हम लोग बिल्कुल एग्जैक्टली नहीं बता सकते, ठीक है। बाकी बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड हो सकता है और बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। It can be describe by following mechanism. बाकी इसको हम लोग दिखा सकते हैं कि हाँ इन इन वजह से हो सकता है कि हमारा HYPERTENSION हो जाए, ठीक है। बाकी इसके अंदर हम लोग कह सकते हैं इंक्रीज्ड आर्टेरियल रेजिस्टेंस, ठीक है, chronic renal failure, sympathetic activation और एक्टिवेशन ऑफ रास सिस्टम। तो ये चारों हमारे कुछ मैकेनिज्म होते हैं जिसके थ्रू हम लोग समझा सकते हैं कि हाँ हमारा HYPERTENSION हाँ डेवलप हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने इंक्रीज्ड आर्टेरियोलर रेजिस्टेंस के बारे में, ठीक है।
तो यहाँ पे देखो इंक्रीज्ड आर्टेरियल रेजिस्टेंस, इसका मतलब क्या है कि हमारा जो आर्टरी है ना उसके अंदर जो है रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाता है। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? रेजिस्टेंस मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना, यानी कि ब्लड को कह सकते हो ये थोड़ा सा रोकने की पावर जो है आर्टरी के अंदर डेवलप हो जाती है। तो ये कैसे होता है? An increase in arterial resistance can lead to hypertension by raising blood pressure within arteries, ठीक है। अब देखो सिंपल सी बात है कि अगर आर्टरी में कुछ भी रीजन की वजह से अगर ब्लड को वो आगे फ्लो ही नहीं होने दे रही है, ठीक है, और ब्लड फ्लो होने में रेजिस्टेंस कॉज कर रही है, उसकी वजह से क्या होगा भाई, ब्लड प्रेशर ही बढ़ेगा, है ना। बाकी ये हमारा क्यों होता है? It can be occur due to many reasons including thinning and fracturing of elastin. यानी कि देखो ये जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, अगर जो इसकी मतलब ये समझो कि ये हमारा इलास्टिन वगैरह से ही बनी होती है, ठीक है, मतलब इसके पीछे हमारे कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, तो कनेक्टिव टिश्यू के अंदर मेन क्या होता है, इलास्टिन वगैरह होते हैं। तो अगर वो हमारे फ्रैक्चर हो जाए, फिर बहुत ज़्यादा थिन हो जाए, या फिर इंक्रीज्ड कोलाजन डिपोजिशन, या फिर क्या हो जाए, बहुत ध्यान से देखना कि जो हमारी आर्टरी मतलब जो भी हमारी ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, अगर उसके अंदर हमारा कुछ कोलाजन डेवलप हो जाए, ठीक है, मतलब जैसे आर्टरी है उसके अंदर अगर कुछ डिपॉजिट हो जाए, ठीक है, मतलब क्या है, increased collagen deposition and increased wall thickness. देखो कोलाजन डिपोजिशन का मतलब क्या है कि कोलाजन हमारा एक कह सकते हो कनेक्टिव टिश्यू का एक पार्ट होता है, आप लोग अगर कनेक्टिव टिश्यू पढ़े होगे तो पता होगा। तो यहाँ पे अगर किसी वजह से ये हमारा कोलेजन यहाँ पे इकट्ठा हो जाए तो इसकी वजह से क्या होगा भाई, हमारे आर्टरी की थिकनेस बढ़ जाएगी, और आर्टरी की वॉल की अगर थिकनेस बढ़ी तो हमारा आर्टरी नैरो नहीं हो गई। देखो पहले क्या था, पहले हमारा ब्लड को फ्लो होने के लिए इतनी जगह मिल रही थी, और अब यहाँ पे इस पार्ट में अगर देखो तो जगह कम नहीं हो गई, और जगह कम हो गई तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। तो वही चीज़ है, यहाँ पे क्या होता है, इसकी वजह से प्रेशर बढ़ जाता है। बाकी it further increases risk of stroke, coronary artery disease and CHF। तो देखो इन सभी के बारे में, इन दोनों के बारे में तो अभी हम लोग बात करेंगे, बाकी स्ट्रोक के बारे में हम लोग ब्रेन के अंदर बात करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इसकी वजह से स्ट्रोक वगैरह की भी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। और बाकी हम लोग बात करें अपने सेकेंड मैकेनिज्म की, तो यहाँ पे आ जाता है हमारा क्रॉनिक रीनल फेलर। देखो यहाँ पे आप लोग सोच रहे होगे कि किडनी का, अच्छा रीनल मतलब सबसे पहली बात होता है किडनी, ठीक है, रीनल जहाँ भी आप लोग देखिए आप लोग समझ जाना किडनी की बात हो रही है। तो यहाँ पे एक किडनी फेल होने से हमारे हार्ट में क्या प्रॉब्लम आ जाती है और कैसे इफेक्ट होता है, तो इसको ध्यान से समझना। When kidney does not function properly then it fails to excrete normal amount of sodium that leads to sodium retention. देखो यहाँ पे ध्यान से समझना, सबसे पहली बात कि किडनी हमारा क्या करती है भाई, किडनी हमारे करती है ब्लड का फिल्ट्रेशन, ठीक है। तो अभी देखो अगर आप लोगों ने ये टॉपिक ऑलरेडी पढ़ लिया है तो आप लोगों को पता होगा, नहीं पढ़ा है तो बहुत अच्छे से पढ़ोगे समझ जाओगे। बाकी इतना सिंपली समझो कि किडनी हमारी ब्लड को फिल्टर करने का काम करती है। अब अगर मान लो हमारे किसी तरीके से किडनी में कोई प्रॉब्लम आ गई जिसकी वजह से हमारा जो ब्लड का फिल्ट्रेशन है वो हमारा अच्छे से नहीं हो पा रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, हमारा जो किडनी है वो हमारे fails to excrete normal amount of sodium. देखो जब ब्लड का हमारा किडनी फिल्ट्रेशन करती है तो ब्लड के अंदर कई सारे हमारे कह सकते हो क्या होते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, कई सारे वेस्ट मटेरियल्स होते हैं जिनको हमारी किडनी क्या होती है, हमारे ब्लड को फिल्टर करके यूरिन के थ्रू बाहर निकाल देती है। यानी जो भी हमारा वेस्ट होता है वो हमारा यूरिन के थ्रू क्या होता है, यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। लेकिन अगर इसके फंक्शन में प्रॉब्लम आई तो क्या होगा, इन जो ये जो वेस्ट निकाल रही थी, हो सकता है कि ये वेस्ट जो है कुछ चीज़ें ना निकाल पाए। तो यहाँ पे इसी तरीके का एक वेस्ट हमारा कह सकते हो Na प्लस होता है। मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि Na प्लस पूरा वेस्ट होता है, लेकिन अगर Na प्लस ज़्यादा है तो उसको निकालना भी जरूरी है। लेकिन क्या होता है कि किडनी में जब प्रॉब्लम आती है तो ये Na प्लस को सिक्रीट करना कम कर देती है, यानी Na प्लस का क्या होता है, रिटेंशन। रिटेंशन मतलब कह सकते हो जमा होना, यानी Na प्लस क्या होता है हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा इकट्ठा होना चालू हो जाता है। और देखो ये Na प्लस क्या होता है, Na प्लस और वाटर कह सकते हो इन दोनों का आपस में बहुत ज़्यादा कनेक्शन होता है। अब देखो जब आप लोग रीनल सिस्टम पढ़ोगे तो आप लोग समझोगे कि अगर Na प्लस हमारा इकट्ठा होना चालू हो गया तो उसकी वजह से हमारा वाटर रिटेंशन भी बढ़ जाएगा, यानी हमारा पानी भी बहुत ज़्यादा ब्लड में कह सकते हो हमारी बॉडी में इकट्ठा होना चालू हो जाएगा। और जब हमारी बॉडी में वाटर भी बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो गया नॉर्मल से ज़्यादा, उसकी वजह से एट लास्ट में क्या होगा भाई, वाटर हमारा अल्टीमेटली हमारे ब्लड के वॉल्यूम को ही तो बढ़ाएगा। और जैसे हमारा ब्लड का वॉल्यूम बढ़ेगा तो हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही क्या देखा कि हमारा HYPERTENSION सिर्फ दो वजह से होता है, या तो हमारी आर्टरी नैरो हो जाए या तो हमारे ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाए। तो ब्लड का वॉल्यूम बढ़ने से क्या होगा, एट लास्ट में हमारे ब्लड का प्रेशर बढ़ेगा, जो हमारा कॉज करेगा HYPERTENSION. तो यहाँ पे इस तरीके से क्या होता है, किडनी भी हमारे HYPERTENSION को कॉज कर सकती है। यानी अगर हमारा जो है किडनी काफ़ी लंबे समय से फेल हो जाए, क्रॉनिक, क्रॉनिक का मतलब होता है लॉन्ग टाइम, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। Now this sodium retention causes water retention that increases the blood volume that leads to hypertension, और आप लोग इस चीज़ को समझ चुके हो, ओके। और थर्ड मैकेनिज्म हम लोग बात करते हैं यहाँ पे हमारा सिंपैथेटिक एक्टिवेशन। अब ये सिंपैथेटिक आखिर क्या होता है, तो यहाँ पे देखो ये हमारा हो जाता है नर्वस सिस्टम से रिलेटेड। देखो ये जो नर्वस सिस्टम है, तो नर्वस सिस्टम हमारा बेसिकली दो टाइप का होता है, पहला होता है सेंट्रल, दूसरा होता है पेरिफेरल। सेंट्रल के अंदर आ जाता है हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, और पेरिफेरल हमारा फर्दर दो टाइप्स में डिवाइड हो जाता है, एक हो जाता है सिंपैथेटिक, दूसरा हो जाता है पैरासिम्पैथेटिक। अब हो सकता है आप लोगों ने फर्स्ट टाइम में इसको पढ़ा हो, नहीं पढ़ा हो तो बस बिल्कुल इतना सिंपली समझो कि ये जो सिंपैथेटिक है ना, ये जनरली क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर हर एक चीज़ को बढ़ाने का काम करता है। जैसे ये हमारे हार्ट रेट को बढ़ा देता है, हार्ट बीट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली क्या होता है, जो हमारा ब्लड प्रेशर है वो भी यहाँ पे हमारा इंक्रीज हो जाता है। जैसे इसको यहाँ पे सिंपली समझो, stress and various other factors leads to the activation of sympathetic nervous system. देखो सबसे पहली बात कि एक्टिवेट ही कब होता है, जब हम लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वगैरह लेने लगते हैं, या फिर कुछ अदर भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से एक्टिवेट हो जाता है। अब जैसे ही एक्टिवेट होता है तो यहाँ से हमारा एक कह सकते हो हार्मोन निकलता है जिसको हम लोग बोलते हैं नॉर एपिनेफ्रिन, ठीक है। और ये नॉर एपिनेफ्रिन क्या करता है, now this leads to increase cardiac output and systemic vascular resistance. अब देखो ये जो वर्ड कार्डियक आउटपुट है तो इसको अभी हम लोग देखेंगे, बाकी ये समझो कि अल्टीमेटली इसकी वजह से भी हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। और सिस्टमिक वास्कुलर रेजिस्टेंस हम लोगों ने ऑलरेडी अभी देखा, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारा आर्टरी का रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेशन से भी हमारा HYPERTENSION कॉज हो सकता है। और बाकी यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट और फेमस मैकेनिज्म होती है हमारे एक्टिवेशन ऑफ रास सिस्टम। अब ये क्या रास सिस्टम आखिर क्या चीज़ है, तो यहाँ पे इसको ध्यान से देखना। देखो रास का फुल फॉर्म क्या होता है, सबसे पहली बात इसका फुल फॉर्म होता है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, ठीक है। तो यहाँ पे देखो होता क्या है, सबसे पहली बात कि रेनिन हमारा एक हार्मोन होता है जो कि किडनी रिलीज करती है, ठीक है। और एंजियोटेंसिन हमारा क्या होता है, एक हार्मोन होता है जो कि हमारा लिवर रिलीज करता है। बेसिकली एंजियोटेंसिन ही हमारा रिलीज करता है एंजियोटेंसिनोजेन, अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो एंजियोटेंसिनोजेन और रेनिन ये दोनों हमारे रिलीज होते हैं, रेनिन हमारा किडनी से और एंजियोटेंसिनोजेन हमारा लिवर से। When when they both combines activates aldosterone, ठीक है। और जब ये दोनों कंबाइन करते हैं, यानी अगर ये दोनों एक साथ में रिलीज हो गए किसी तरीके से, तो ये दोनों कंबाइन करके कुछ ऐसा सिस्टम क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से हमारा एट लास्ट में एल्डोस्टेरोन रिलीज हो जाता है। अब ये रिलीज होकर आखिर क्या क्या प्रॉब्लम करते हैं, तो इसको अभी हम लोग यहाँ पे इस फ्लो चार्ट की मदद से समझेंगे, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लोग इन तीनों को नाम एक साथ बोल देते हैं, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम। तो इस सिस्टम से आखिर होता क्या है, आखिर ये मतलब हमारा ब्लड प्रेशर कैसे बढ़ाता है, तो इसको आप लोग ध्यान से देखना। देखो यहाँ पे क्या होता है कि एंजियोटेंसिनोजेन हमारा क्या होता है, जैसा मैंने बताया कि ये लिवर से रिलीज होता है, और रेनिन हमारा क्या होता है, किडनी से रिलीज होता है। तो अगर ये दोनों हमारे किसी तरीके से एक साथ रिलीज हो जाते हैं, अच्छा ये दोनों क्यों एक साथ रिलीज हो जाते हैं, क्योंकि मतलब अभी हम लोग कॉजेज देखेंगे तो हमारे कुछ ऐसे कॉजेज होते हैं जिसकी वजह से हमारा क्या होता है, जैसे हमारा कह सकते हो किडनी में कुछ प्रॉब्लम आई तो वो हमारा रेनिन रिलीज कर दिया, ठीक है। बाकी एंजियोटेंसिनोजेन तो हमारा कह सकते हो नॉर्मली रिवर लिवर रिलीज करता ही रहता है, लेकिन ये हमारा कोई मतलब कह सकते हो इनएक्टिव होता है, जब तक इसको रेनिन नहीं मिलेगा तब तक ये किसी काम का नहीं है। लेकिन जैसे ये रेनिन से कंबाइन करता है वैसे ही हमारा कन्वर्ट हो जाता है एंजियोटेंसिन वन में। अब ये एंजियोटेंसिन वन भी हमारा कह सकते हो कुछ भी हार्मफुल नहीं है, या फिर ये भी किसी काम का नहीं है, लेकिन ये हमारा जो है कन्वर्ट हो जाता है एंजियोटेंसिन सेकंड में, किसकी हेल्प से, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। देखो ए सी ई, इसको आप लोग यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना, ठीक है। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान रखना, ठीक है, आप लोग को बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है एंजियोटेंसिन, ठीक है, और उसके बाद कन्वर्टिंग एंजाइम। देखो इसका नाम भी क्या है कि एंजियोटेंसिन को कन्वर्ट करने वाला एंजाइम। तो ये एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम क्या करता है, एंजियोटेंसिन वन को कन्वर्ट कर देता है एंजियोटेंसिन सेकंड में। अब ये जो एंजियोटेंसिन सेकंड है भाई, ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है हमारी बॉडी के लिए, ठीक है। मतलब देखो ये भी डिपेंड करता है कि कब हार्मफुल है, मतलब ऐसा नहीं कि हमेशा हार्मफुल होता है, कभी कभी ये हमारी बॉडी के लिए बेनिफिशियल भी हो सकता है, लेकिन वो कंडीशन पर डिपेंड करता है। अब जैसे मान लो ऑलरेडी अगर आ, हमारा ब्लड प्रेशर वगैरह बढ़ा हो, उस टाइम अगर ये रिलीज हो जाए तो ये क्या करता है, ये हमारा देखो क्या क्या करता है। सबसे पहले तो ये हमारा करता है वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, यानी वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब ये होता है कि ब्लड वेसल्स को नैरो कर देना, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है हमारे ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं, तो भाई इसकी वजह से तो हमारा बीपी बढ़ेगा ही। और उसके बाद ये हमारा सिंपैथेटिक एक्टिवेशन कर देता है, तो हम लोगों ने देखा कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा तो क्या होगा, बीपी बढ़ेगा। और उसके बाद ये हमारा ब्लड वॉल्यूम को भी बढ़ा देता है, तो इसकी वजह से भी क्या होगा, हमारा बीपी बढ़ेगा। और उसके बाद भाई ये हमारा जो है एल्डोस्टेरोन को एक्टिवेट कर देता है, ठीक है। मतलब एल्डोस्टेरोन हमारा एक हार्मोन होता है जो कि एड्रिनल ग्लैंड से रिलीज होता है, तो ये हमारा उसको स्टिमुलेट कर देता है, तो एल्डोस्टेरोन भी रिलीज हो गया। अब ये एल्डोस्टेरोन भी अल्टीमेटली क्या करता है, हमारे ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज करता है। तो इस सब की वजह से एट लास्ट में क्या होगा भाई, ये सारी चीज़ें हमारी ब्लड प्रेशर को ही तो बढ़ाने का काम कर रही हैं, जिसकी वजह से एट लास्ट में हमारा HYPERTENSION देखने को मिलेगा।
तो देखो ये हमारी कुछ मैकेनिज्म होती है जिसके थ्रू हम लोग बता सकते हैं कि हाँ इन इन मैकेनिज्म के थ्रू हमारा HYPERTENSION देखने को मिल सकता है। बाकी जैसा कि मैंने आप लोग को पहले ही बताया कि HYPERTENSION के पीछे एग्जैक्ट रीजन बता पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। फिर भी अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं अपने कुछ इटियोलॉजी या फिर कॉजेज ऑफ HYPERTENSION को, यानी कि कौन-कौन से ऐसे रीजन हो सकते हैं जिसकी वजह से HYPERTENSION हमें देखने को मिल सकता है। तो देखो जैसा कि बहुत इंपॉर्टेंट कि as we discussed early it is very difficult to find the exact cause of hypertension, यानी कि देखो HYPERTENSION के पीछे एग्जैक्टली क्या कॉज है इसको बता पाना मुश्किल है, लेकिन फिर भी but here but here are some of the following reasons that can be responsible for hypertension, यानी कि फिर भी हम लोग कुछ ऐसे मतलब चीज़ें हो सकती हैं जिसकी वजह से HYPERTENSION हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला आ जाता है हमारे यहाँ पे इनएक्टिव लाइफ स्टाइल। अब देखो भाई सिंपल सी बात है कि अगर हम लोग जो है लाइफ स्टाइल में बहुत ज़्यादा इनएक्टिवनेस रखेंगे, ठीक है, तो एट लास्ट में क्या होगा, हमारी बॉडी में कह सकते हो कि ओबेसिटी बढ़ेगी, मोटापा बढ़ेगा, तो उसकी वजह से भी एट लास्ट में HYPERTENSION होता है। कैसे होता है अभी हम लोग देख रहे हैं। बाकी स्ट्रेस, तो स्ट्रेस हम लोगों ने देखा है कि स्ट्रेस कैसे हमारे सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट करता है, ठीक है, जिसकी वजह से HYPERTENSION हो सकता है। और ओबेसिटी, तो ओबेसिटी देखो क्या होता है कि जैसे जब हम लोग बहुत ज़्यादा ओबेसिटी का मतलब होता है मोटापा, ठीक है, यानी बहुत ज़्यादा वेट गेन हो रहा है, तो वेट गेन मतलब क्या होता है, फैट, फैट और फैट क्या होता है भाई, फैट हमारा होता है एक टाइप का लिपिड, और लिपिड जब हमारी बॉडी में बढ़ता है तो लिपिड क्या होता है, हमारी ब्लड वेसल्स में जो है इकट्ठा होना चालू हो जाता है, ठीक है। तो इसकी वजह से तो HYPERTENSION हो ही जाता है, क्योंकि इसकी वजह से क्या हो रहा है, एट लास्ट में हमारी ब्लड वेसल्स नैरो हो रही हैं। और उसके बाद हाई सोडियम डाइट, तो भाई सोडियम मतलब क्या, सोडियम मतलब वही एन ए प्लस, और एन ए प्लस अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया बॉडी में तो ये क्या करेगा, सिंपल हम लोगों ने देखा वाटर को बढ़ाएगा, और वाटर क्या करेगा, हमारे ब्लड वॉल्यूम को बढ़ाएगा, और ब्लड वॉल्यूम बढ़ने से क्या होगा, HYPERTENSION हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा नमक अगर आप लोग खा रहे हो तो भी बीपी का रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। इसीलिए आप लोगों ने सुना होगा कि बीपी पेशेंट्स को बहुत ही कम नमक वाले खाने की सलाह दी जाती है। और बाकी अल्कोहल, तो अल्कोहल से भी इनडायरेक्टली क्या होता है कि भाई अल्कोहल जो है कह सकते हो कि वेट गेन या फिर कह सकते हो ओबेसिटी बढ़ाने का काम करता है, और भी बहुत सारी चीज़ों के तरीके से वो हमारे हार्ट के ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है। बाकी स्मोकिंग, तो स्मोकिंग देखो सिगरेट में हमारा मेन कंपोनेंट हमारा क्या होता है, निकोटीन, और ये हमारी ब्लड वेसल्स को बहुत ज़्यादा इरिटेट कर देता है, ठीक है। अल्टीमेटली हमारी ब्लड वेसल्स को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से हमारा क्या होता है, ब्लड वेसल्स डैमेज हो जाएंगी तो ऑब्वियसली हमारा बीपी बढ़ जाएगा। और उसके बाद हमारा किडनी डिजीज़, तो हम लोगों ने देखा कि किडनी कैसे हमारी हार्ट जो है HYPERTENSION को कॉज करती है। बाकी डायबिटीज़, तो डायबिटीज़ भी वही है कि हमारा यहाँ पे क्या होता है, डायबिटीज़ में हमारा जो है शुगर लेवल बढ़ जाता है ना ब्लड में बहुत ज़्यादा, तो ये शुगर लेवल जो ब्लड में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया ना तो ये भी हमारी ब्लड वेसल्स को बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकता है, जिसकी वजह से हमें HYPERTENSION देखने को मिल सकता है। बाकी एज, देखो एज एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि मान लो अगर जैसे जैसे आप लोग की एज बढ़ती है तो यहाँ पे ब्लड प्रेशर भी थोड़ा सा बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सबको नहीं होता है, लेकिन थोड़ा सा डिपेंड करता है कि आप लोग की फैमिली हिस्ट्री कैसी है। और हमारी कुछ ऐसी मेडिकेशंस यानी कुछ ऐसी दवाएं भी हैं जो कि जिसका साइड इफेक्ट में क्या होता है कि हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है, तो वो भी हमारी कुछ दवाएं भी हो सकती हैं।
तो ये था हमारे यहाँ पे HYPERTENSION का भी एक बेसिक मैकेनिज्म। आई होप कि आप लोग यहाँ पे सब चीज़ें समझ गए होंगे। और अब हम लोग फाइनली बात करते हैं अपने लास्ट पार्ट के बारे में HYPERTENSION के। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करें थोड़ा सा साइन एंड सिम्टम्स की, तो कौन-कौन से सिम्टम्स आप लोग को देखने को मिल सकते हैं। तो हेडेक हो सकता है। देखो सिंपल सी बात है भाई, HYPERTENSION का मतलब है ब्लड प्रेशर बढ़ जाना। और ब्लड प्रेशर क्यों बढ़ता है? क्योंकि ब्लड सप्लाई या फिर कह सकते हो थोड़ी सी रिड्यूस हो रही है, ठीक है, यानी कि हमारी हार्ट वेसल्स या फिर नैरो हो रही हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि भाई जैसे हमारे ब्रेन्स की ब्लड, जो भी ब्लड वेसल्स है, अगर वहाँ पे सप्लाई कह सकते हो थोड़ा रिड्यूस हो जाए तो हमारा हेडेक हो सकता है। बाकी डिजनेस मतलब थोड़ा सा हम लोग को चक्कर वगैरह आ सकते हैं। और ब्लड विजन यानी कि अगर हमारी कह सकते हो कि जो आई आई के अंदर भी जो रेटिनल ब्लड वेसल्स होती हैं वहाँ पे भी कह सकते हो सप्लाई में अगर प्रॉब्लम आई तो वहाँ पे ब्लड विजन देखने को मिल सकता है। बाकी नोजिया एंड वोमिटिंग, तो ये तो भाई बहुत ही कॉमन साइड इफेक्ट है कह सकते हो हर एक बीमारी का, ठीक है। तो वही चीज़ है कि बाकी फटीग यानी कि थकावट हो सकती है, चेस्ट पेन हो सकता है, ठीक है, और इर्रेगुलर हार्ट बीट। तो ये सारे हमारे कुछ साइन एंड सिम्टम्स हैं जिससे आप लोग पता कर सकते हो कि HYPERTENSION है। लेकिन देखो यार वही चीज़ है ना कि ये जो ये साइन एंड सिम्टम्स हैं ये सिर्फ हार्ट अटैक या फिर कह सकते हो HYPERTENSION के नहीं है, ये बहुत सारे कह सकते हो बीमारियों के मतलब साइन एंड सिम्टम्स हैं। तो सिर्फ इन साइन एंड सिम्टम्स से पता लगा पाना भी बहुत मुश्किल है। देखो HYPERTENSION को ना एक मतलब बहुत ही कह सकते हो साइलेंट किलर बोला जाता है, मतलब ये काफ़ी लंबे टाइम तक अगर होता भी है ना तो लोगों को पता ही नहीं चल पाता है, तो बहुत खतरनाक बीमारी हो जाती है इसकी वजह से ये। बाकी बात करें हम लोग जो है कॉम्प्लिकेशंस की, यानी कॉम्प्लिकेशंस का मतलब होता है कि इसकी वजह से और क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं या फिर इसकी वजह से और क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो HYPERTENSION अगर काफ़ी लंबे समय तक हो तो हार्ट अटैक की प्रॉब्लम कर सकता है, बाकी हार्ट फेल हो सकता है, किडनी फेल कर सकता है, स्ट्रोक की प्रॉब्लम कर सकता है। तो स्ट्रोक बेसिकली, अ, ब्रेन की प्रॉब्लम होती है, ठीक है। बाकी रेटिनोपैथी यानी कि हमारे, अ, जो हमारी आई की रेटिना होती है वहाँ पे प्रॉब्लम कर सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। और बाकी हम लोग बात करें कुछ ट्रीटमेंट या फिर मैनेजमेंट की, तो देखो ट्रीटमेंट मतलब वही है कि एक होता है हमारा नॉन फार्माकोलॉजिकल। देखो यहाँ पे एक चीज़ समझना, फार्माकोलॉजिकल का मतलब होता है दवाओं से और नॉन फार्माकोलॉजिकल यानी बिना दवाओं के। तो नॉन फार्माकोलॉजिकल के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, वेट लॉस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि बहुत ज़्यादा मोटापा होगा तो फैट बढ़ेगा, फैट बढ़ेगा तो फैट डिपोजिशन बढ़ेगा, तो वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। बाकी एक्सरसाइज कर सकते हो, ठीक है, और मेडिटेशन कर सकते हो, ताकि क्योंकि देखो जितना ज़्यादा स्ट्रेस कम लोगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हेल्दी डाइट सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती है कि सोडियम वगैरह कम लो। बाकी फार्माकोलॉजिकल की बात करें तो यहाँ पे हम लोग जो है डाईयूरेटिक्स को ले सकते हैं। अब देखो ये सारी चीज़ें के बारे में बहुत डिटेल में आप लोग फार्माकोलॉजी में पढ़ोगे। बाकी सिंपली डायूरेटिक्स का देखो क्या मतलब होता है कि ऐसी दवाएं जो कि यूरिनेशन को बढ़ाने का काम करती हैं। तो जैसे मान लो अगर ब्लड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो अगर हम लोग जो है यूरिनेशन को बढ़ा दें तो वहाँ पे क्या होगा, एट लास्ट में हमारा ब्लड वॉल्यूम थोड़ा सा डिक्रीज हो सकता है। बाकी कुछ हमारे अल्फा एंड बीटा ब्लॉकर्स होते हैं, तो इसके बारे में तो देखो डिटेल में ही पढ़ना पड़ेगा तभी समझ पाओगे, तो फार्माकोलॉजी में पढ़ोगे।
और बाकी हमारे वैसोडाइलेटर्स, यानी कि वैसोडाइलेटर्स का मतलब होता है जो हमारे ब्लड वेसल्स को चौड़ा करने का काम करती हैं। तो मान लो कोई वेसल्स हमारी जो है कंस्ट्रिक्ट हो गई है, देखो एक होता है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब ब्लड वेसल्स का पतला हो जाना, और एक होता है वैसोडाइलेशन, वैसोडाइलेशन का मतलब होता है ब्लड वेसल्स का चौड़ा हो जाना। तो अगर वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन है तो हम लोग क्या देंगे, वैसोडाइलेटर्स ही तो देंगे। और बाकी हम लोग हमारा जो है एस इनहिबिटर्स, तो एस देखो एस वही चीज़ है, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर। तो अगर हम लोग कुछ ऐसी दवा देते हैं जो कि ए मतलब जो हमारा एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम है उसी को रिलीज ना होने दे, तो हमारा जो एंजियोटेंसिन है वो हमारा कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, तो उसकी वजह से भी हमारी प्रॉब्लम जो है दूर हो सकती है। तो ये था हमारा यहाँ पे Hypertension. अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने जो है Congestive heart failure के बारे में। तो बात करें हम लोग यहाँ पे Congestive heart failure के बारे में, तो देखो यहाँ पे कई लोग क्या होता है कि हार्ट फेलियर का नाम सुन के उनको ऐसा लगता है कि हार्ट ही फेल हो जाता है, जबकि यहाँ पे हार्ट फेलियर का मतलब हार्ट के फेल होने से ना होकर हार्ट की पंपिंग कैपेसिटी के फेल होने से होता है। देखो यहाँ पे इसको थोड़ा समझना, इसको डेफिनेशन देखें तो Congestive heart failure is defined as failure of heart capacity to pump sufficient blood that required for proper functioning of body. देखो आप सभी को पता है कि भाई हमारा हार्ट क्या करता है, हमारी पूरी बॉडी में ब्लड पंप करता है, ठीक है। ऑर्टा से क्या होता है, हमारी पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई होती है। तो अगर मान लो हमारे हार्ट में कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है, कि जो हमारा हार्ट है वो अच्छे से हमारा ब्लड ही ना पंप कर पाए। देखो एक चीज़ आप लोग समझना, हार्ट जो हमारा ब्लड पंप करता है वो हमारा कहाँ करता है, सबसे पहले तो हमारा हार्ट ब्लड करता है, पंप करता है हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा में और राइट वेंट्रिकल से हमारी पुल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है। तो पुल्मोनरी आर्टरी से हमारा लंग्स में जाता है और ऑर्टा से हमारा बॉडी में जाता है। तो अगर यहाँ पे इन दोनों के पंपिंग कैपेसिटी में, यानी कि ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है और राइट वेंट्रिकल है, अगर ये दोनों किसी तरीके से हमारे ब्लड को अच्छे से पंप ही नहीं कर पाए, ठीक है, यानी ऑर्टा और जो है पुल्मोनरी आर्टरी में अगर ब्लड हमारा अच्छे से नहीं पहुंचा पा रहे, तो उस चीज़ को ही हम लोग बोलते हैं Congestive heart failure. यानी इसमें क्या होता है कि जो हमारा हार्ट है वो हमारे ब्लड को अच्छे से पंप करना फेल कर मतलब बंद कर देता है, यानी कि पंपिंग कैपेसिटी हार्ट की फेल होना चालू हो जाती है। The term CHF used for chronic form of heart failure. देखो वहाँ भी वही चीज़ है कि ऐसा नहीं कि मान लो किसी एक पार्टिकुलर टाइम में या फिर कुछ समय के लिए अगर हमारा हार्ट मान लो पंप नहीं कर पा रहा है तो उस चीज़ को हम लोग CHF नहीं बोलते हैं, बल्कि जब काफ़ी लंबे समय तक जो हमारा हार्ट है वो अच्छे से हमारा ब्लड पंप करना बंद कर देता है, यानी हमारे ब्लड की पंपिंग कैपेसिटी हार्ट की काफ़ी लॉन्ग टाइम से जब लूज हो जाती है, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं congestive heart failure. Now heart failure leads to leads the blood to move through body and heart at slower rate. अब देखो भाई बहुत ही सिंपल बात है कि जब हमारा हार्ट जो है ब्लड को अच्छे से पंप ही नहीं कर पाएगा तो हमारा जो बॉडी है वहाँ भी ब्लड काफ़ी स्लो रेट से बहेगा। देखो एक चीज़ समझो कि मान लो हमारे आर्टरी में, ठीक है, जैसे ऑल्टा है इसमें ब्लड पंप कर रहा है, तो इसमें अगर सफिशिएंट ब्लड ही नहीं जाएगा तो ब्लड प्रेशर भी तो रिड्यूस हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारी बॉडी में ब्लड जो है काफ़ी स्लो रेट से बहना चालू हो जाएगा।
अब यहाँ पे क्या होता है, देखो CHF is the end result of various form of serious heart disease. देखो भाई ये जो Congestive heart failure है ना, ये क्या होता है कि मतलब बहुत सारी जब हार्ट डिजीज मतलब ऐसे कुछ सीरियस हार्ट डिजीज होती हैं तो उसका एक एंड रिजल्ट होता है, यानी कि बहुत सारी हार्ट कह सकते हो कि बहुत सारी अलग अलग हार्ट प्रॉब्लम्स की लास्ट में हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। यानी जब बहुत सारी हार्ट प्रॉब्लम्स होती हैं तो उनकी वजह से एट लास्ट में हमारा Congestive heart failure हो जाता है। और देखो ये ना हमारी एक बहुत ही क्रॉनिक और कह सकते हो जो है थोड़ा सा डेंजरस प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है भाई हमारी हार्ट की पंपिंग कैपेसिटी ही ख़त्म हो जाती है। तो एट लास्ट में इससे क्या होगा भाई, इससे एट लास्ट में हमारी कह सकते हो लाइफ स्पैन भी बहुत कम हो जाएगी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसको हम लोग यहाँ जो है तीन आ, कह सकते हो क्लास पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं, जैसे लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर, यानी कि अगर जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है अगर वो हमारा हार्ट फेल करना बंद कर दे तो उसको हम लोग बोलते हैं लेफ्ट साइडेड, ठीक है। बाकी फिर हो जाता है हमारा राइट साइडेड, तो अगर हमारा राइट वेंट्रिकल हार्ट पंप करना बंद कर दे, ठीक है, या फिर कम कर दे, बंद नहीं करता है कम कर देता है, ठीक है, तो कम कर दे तो हमारा राइट साइडेड हो गया। और बाकी अगर हमारे दोनों ही साइड अगर काम करना बंद कर दे, ठीक है, बहुत कम कर दे, तो इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं बोथ साइडेड हार्ट फेलियर। अब यहाँ पे देखो ये हार्ट फेलियर आखिर कैसे हो जाता है, यानी कैसे हमारे ब्लड जो है पंप होना, मतलब हार्ट की जो पंपिंग कैपेसिटी है वो कैसे कम हो जाती है, तो उस चीज़ को हम लोग अभी देख रहे हैं। बाकी आप लोग यहाँ पे अगर देखो तो जो हमारा टाइप्स ऑफ CHF है, देखो वैसे तो हम लोगों ने एक बोल दिया कि हाँ ये तीन टाइप के होते हैं, लेकिन जो एक्चुअल टाइप होता है वो ये होता है, ठीक है। तो Congestive heart failure हमारे मेनली दो टाइप के होते हैं। पहला हो जाता है हमारा सिस्टोलिक हार्ट फेलियर, दूसरा हो जाता है हमारे यहाँ पे डायस्टोलिक हार्ट फेलियर। अब देखो सिस्टोल डायस्टोल आप लोग पहले से समझ चुके हो अच्छे से कि सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन और डायस्टोल का मतलब होता है हमारे यहाँ पे रिलैक्सेशन। तो अब यहाँ पे देखो जैसा कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया कि देखो हार्ट की जो पंपिंग कैपेसिटी होती है, तो हार्ट मेनली पंप जो है ब्लड हमारा किस में करता है, पुल्मोनरी आर्टरी और ऑर्टा में। और पंप कहाँ से करता है, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल से। देखो यहाँ पे राइट एट्रियम और लेफ्ट सॉरी एट्रियम्स का रोल नहीं होता है बहुत ज़्यादा, हमारे वेंट्रिकल्स का ही बहुत ज़्यादा रोल होता है पंपिंग में, ठीक है, फेलियर में। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा अगर इस फिगर को थोड़ा सा जूम करके देखें, ठीक है, तो हम लोगों ने यहाँ पे सिर्फ वेंट्रिकल्स को दिखाया है क्योंकि यही हमारा मेन काम होता है, ठीक है। हार्ट फेलियर में हमारे इन्हीं दोनों में प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हमारा क्या है, सबसे पहले हमारा यहाँ पे सिस्टोलिक हार्ट फेलियर। तो देखो यहाँ पे क्या बता रहा है, in systolic heart failure heart muscles becomes too weak and enlarge to fails and fails to contract properly. यानी देखो यहाँ पे ध्यान से समझना, सिस्टोलिक हार्ट फेलियर में क्या होता है कि जो हमारी हार्ट मसल्स हैं वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं। देखो क्यों होता है हार्ट फेलियर, इसीलिए होता है क्योंकि ये जो हमारी हार्ट मसल्स हैं, ठीक है, यानी कि जो हमारी वेंट्रिकल्स की मसल्स हैं ये बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है इनकी जो पंपिंग कैपेसिटी है वो बहुत कम हो जाती है। पर देखो हार्ट की मसल्स अगर वीक हो गई तो वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होना कैसे होगी, जैसे वो जब मसल्स वीक हो जाएगी तो कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से होगी नहीं, जब कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से होगी नहीं, देखो ये चीज़ आप लोगों ने देखा ना कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट होती है तभी तो हमारा ब्लड पंप होता है। तो अगर इनके कॉन्ट्रैक्शन में कोई प्रॉब्लम आ गई तो क्या होगा, एट लास्ट में हमारा हार्ट फेल हो जाएगा, मतलब कह सकते हो उसकी पंपिंग कैपेसिटी फेल हो जाएगी।
तो वही चीज़ है कि in systolic heart failure heart muscles becomes too weak, यानी कि बहुत वीक हो जाती है, इनलार्ज बहुत बढ़ जाती है, ठीक है, कह सकते हो स्वेलिंग आ जाती है उनके अंदर, और जिसकी वजह से उनका कॉन्ट्रैक्शन प्रॉपरली नहीं हो पाता है। अब देखो सिस्टोलिक हार्ट फेलियर में क्या होता है, in systolic heart failure stroke volume decrease हो जाता है, कार्डियक आउटपुट डिक्रीज हो जाता है और इजेक्शन फ्रैक्शन, ठीक है, यहाँ पे फैक्टर नहीं है फ्रैक्शन है, ये भी हमारा डिक्रीज हो जाता है। तो अब ये तीनों चीज़ें आखिर है क्या, तो इसको आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से समझना, ठीक है। देखो यहाँ पे स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, amount of blood pumped out from left ventricle to aorta in each contraction और we can say each beat, यानी कि हर कॉन्ट्रैक्शन में जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है वो हमारे ऑर्टा में कितना ब्लड पंप कर रहा है। देखो ये यही चीज़ तो होती है, जब हमारा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो यहाँ से हमारा ब्लड कहाँ जाता है, ऑर्टा में ही तो जाता है। तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो यहाँ से कितना ब्लड हमारा ऑर्टा में जा रहा है। देखो एक चीज़ समझना कि लेफ्ट वेंट्रिकल में जितना ब्लड होता है उतना पूरा ऑर्टा में नहीं जाता है, बल्कि थोड़ा कुछ ही अमाउंट जाता है, ठीक है, आधे से ज़्यादा जाता है। तो कितना जा रहा है उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। और इसकी नॉर्मल रेंज कितनी होती है, 50 टू 80 एम एल, यानी कह सकते हो कि जब एक बार हमारा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो लगभग 50 से 80 या फिर जो है नॉर्मली हम लोग बोलते हैं कि 70 एम एल, ठीक है। सबसे जो कह सकते हो एक आइडियल वैल्यू होती है 70 एम एल होती है। तो 70 एम एल ब्लड जब हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो हमारे ऑर्टा के अंदर जो है जाता है, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और बाकी हमारा कार्डियक आउटपुट क्या होता है, amount of blood pumped by heart in one minute, यानी एक मिनट में जो हमारा हार्ट है वो कितने ब्लड को पंप कर रहा है। भाई हार्ट क्या करता है, ब्लड पंप करता है ना, तो एक मिनट में ये जो हमारा पूरा हार्ट है वो कितना ब्लड पंप कर रहा है उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं कार्डियक आउटपुट, ठीक है। क्या बोलते हैं, कार्डियक आउटपुट। तो यहाँ पे देखो इसका एक फॉर्मूला होता है, कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला होता है heart rate into stroke volume. तो देखो स्ट्रोक वॉल्यूम में एक नॉर्मल आइडियल वैल्यू हमारे 70 होती है और हार्ट बीट हमारी नॉर्मल हम लोग बोलते हैं ना 72 बीट पर मिनट होती है। तो इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा वैल्यू कितनी आ रही है, 5.4 लीटर। देखो ये चीज़ मतलब अगर अपने आप में देखो ना काफ़ी बड़ी चीज़ है कि हार्ट हमारा एक मिनट में लगभग साढ़े पाँच से पाँच लीटर मतलब इतना ब्लड हमारा पंप कर देता है, और लगभग इतना ही ब्लड हमारी पूरी बॉडी में देखने को भी मिलता है, यानी कि हमारी पूरी बॉडी के ब्लड को हार्ट हमारा एक मिनट में ही पंप कर देता है, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ भी होती है। तो यहाँ पे देखो क्या बताया जा रहा है कि सिस्टोलिक हार्ट फेलियर में क्या होता है, ये दोनों चीज़ें डिक्रीज हो जाती है। भाई सिंपल सी बात है, देखो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है कि हमारा कितना ब्लड हमारे जो है लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा में जा रहा है। तो अगर हमारा जो है सिस्टोलिक हार्ट फेलियर हो गया, यानी अगर इसका कॉन्ट्रैक्शन ही अच्छे से नहीं होगा, तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है तभी तो हमारा ब्लड ऑर्टा में जाता है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट ही अच्छे से नहीं होगा तो हमारा ब्लड ऑर्टा में कैसे जाएगा, अच्छे से जा नहीं पाएगा, तो हमारा क्या होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम हमारा डिक्रीज हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सी बात है। और देखो यहाँ पे कार्डियक आउटपुट क्या होता है, stroke volume into heart rate. तो भाई देखो हार्ट रेट तो हमारा 72 बीट ही मिनट रहेगी लगभग, है ना, लेकिन स्ट्रोक वॉल्यूम जब कम हो जाएगा तो इन दोनों की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। तो वही चीज़ है कि हमारा ये भी डिक्रीज। देखो एक चीज़ समझो कि स्ट्रोक वॉल्यूम अगर डिक्रीज हुआ तो कार्डियक आउटपुट डिक्रीज होगा ही होगा, ठीक है।
और एट लास्ट में यहाँ पे इजेक्शन फ्रैक्शन, तो ये क्या होता है, तो यहाँ पे देखो इजेक्शन फ्रैक्शन क्या होता है, परसेंटेज ऑफ ब्लड, यहाँ पे ये परसेंटेज होता है, percentage of blood pumped out from left ventricle with each beat. यानी कि देखो इसमें भी वही चीज़ है, अगर देखो तो ये स्ट्रोक वॉल्यूम में होता है, बस इसका परसेंटेज होता है, ठीक है। तो एक बीट पे यानी कि कह सकते हो एक बार जब हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो यहाँ से कितना ब्लड हमारा जो है आर्टो ऑर्टा में जाता है, उसी का जो परसेंटेज होता है वो होता है हमारा यहाँ पे इजेक्शन फ्रैक्शन। और इसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं stroke volume upon end diastolic volume into hundred. अब ये एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या है, तो भाई देखो एक चीज़ आप लोग समझना कि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड हमारा पंप कहाँ होता है, ऑर्टा में। तो जितना ब्लड हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा में जाता है इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, है ना, हम लोगों ने देखा। लेकिन ऑर्टा लेफ्ट वेंट्रिकल में टोटल ब्लड होता कितना है, मतलब यहाँ पे जब हमारा ब्लड फिल होता है तो कितना ब्लड इसके अंदर टोटल फिल होता है, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, ठीक है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तो यहाँ पे देखो टोटल हम लोग कह सकते हैं कि एक आइडियल वैल्यू क्या होती है कि टोटल हमारा जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसमें एक बार में लगभग 110 ml ब्लड होता है, जिसमें से 70 ml हमारा कह सकते हो हमारे लेफ्ट और जो है ऑर्टा में कह सकते हो पंप हो जाता है, अगर सब चीज़ें सही हैं। तो इजेक्शन फ्रैक्शन की एक नॉर्मल वैल्यू हमारी होती है 64%, ठीक है, यानी कि एक नॉर्मल रेंज हमारे 50 टू 70% के बीच में होती है। अगर इससे कम हो गई तो हमारा इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब हमारा हार्ट फेल हो रहा है, ठीक है, और कौन सा सिस्टोलिक हार्ट फेलियर हो रहा है, तो इसमें हमारे इजेक्शन फ्रैक्शन की भी वैल्यू हमारी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। और बाकी हम लोग बात करें अपने जो है सेकेंड टाइप की, तो ये हो जाता है हमारे यहाँ पे डायस्टोलिक हार्ट फेलियर। तो यहाँ पे देखो जैसा आप लोग समझ ही चुके हो कि सिस्टोलिक मतलब कॉन्ट्रैक्शन के टाइम जो हार्ट फेलियर है, और डायस्टोलिक मतलब कि रिलैक्सेशन के टाइम अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा, यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि इजेक्शन फ्रैक्शन हमारा डिक्रीज हो जाता है, तो कैसे होता है भाई, देखो स्ट्रोक वॉल्यूम तो डिक्रीज हो जाएगा ना, जब हमारा जो है कह सकते हो कॉन्ट्रैक्शन कम होगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम डिक्रीज होगा, जिसकी वजह से ये भी डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन अब हम लोग बात करते हैं डायस्टोलिक की। तो डायस्टोलिक में क्या होता है, in diastolic heart failure heart muscles become stiff, thick and enlarged, hence ventricles fails to fill properly. देखो भाई एक चीज़ समझो कि जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो यहाँ से ब्लड हमारा कहाँ जाता है, हमारे ऑर्टा में जाता है। लेकिन दोबारा से जब वेंट्रिकल्स हमारे डायलेट होते हैं या फिर कह सकते हो रिलैक्स होते हैं, यानी दोबारा से जब अपने नॉर्मल शेप में आते हैं तभी तो इनके अंदर हमारा ब्लड फिल होता है। यानी यहाँ पे कह सकते हो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड कब आएगा, जब हमारा वेंट्रिकल्स कह सकते हो रिलैक्स होंगे, ठीक है। तो अगर ये मान लो जैसे नॉर्मल क्या होता है कि नॉर्मली हमारे वेंट्रिकल्स पूरी तरीके से रिलैक्स हो जाते हैं तो इनके अंदर अच्छा सा ब्लड वॉल्यूम आ जाता है। लेकिन अगर इसका रिलैक्सेशन कम हो गया, ठीक है, अगर ये अच्छे से रिलैक्स ही नहीं हो पाया, ठीक है, तो इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर ब्लड वॉल्यूम कम फील होगा कि नहीं होगा। जैसे मान लो कि एक वेंट्रिकल है जो कि हमारा नॉर्मली इतना रिलैक्स हो रहा है, ठीक है, तो इसके अंदर कितना, मान लो हम लोगों ने देखा कि एक सौ दस एम एल ब्लड आ जाता है। लेकिन अगर हमारा वेंट्रिकल्स मान लो इतना ही रिलैक्स हुए तो अब इसके अंदर ब्लड भी तो कम आएगा। तो यहाँ पे डायस्टोलिक में क्या होता है कि इनका रिलैक्सेशन हमारा कम हो जाता है, जिसकी वजह से ventricles fails to fill properly, यानी वेंट्रिकल्स हमारे फिल प्रॉपरली नहीं हो पाते, यानी इनके अंदर ब्लड ही अच्छे से नहीं आ पाता है।
तो अच्छा, डायस्टोलिक हार्ट फेलियर में देखो क्या क्या होता है, इसके अंदर हमारा डिक्रीज हो जाता है प्री लोड। अच्छा, अब प्री लोड क्या होता है, तो देखो प्री लोड भी बहुत ही सिंपल सा टर्म है। बेसिकली प्री लोड क्या होता है, amount of blood present in left ventricle before systole या फिर बिफोर कॉन्ट्रैक्शन। तो देखो यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो ये भी बिल्कुल हमारा एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम के बराबर ही होता है, यानी जो है जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है इसके अंदर हमारा कितना ब्लड वॉल्यूम होता है, ठीक है, इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं प्री लोड। तो भाई देखो सिंपल सी बात है कि डायस्टोलिक हार्ट फेलियर में क्या होगा, इसका वेंट्रिकल्स हमारे डायस्टोल अच्छे से होंगे नहीं, तो इसके अंदर ब्लड वॉल्यूम डिक्रीज होगा, तो उसी चीज़ को तो बोलते हैं प्री लोड, प्री लोड डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पे कार्डियक आउटपुट तो भाई सिंपल सी बात है कि जब हमारा प्रीलोड डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, यानी कह सकते हो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा, तो हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम डिक्रीज होगा, और स्ट्रोक वॉल्यूम डिक्रीज होगा तो कार्डियक आउटपुट डिक्रीज होगा, वही चीज़ है। तो ये होता है हमारे यहाँ पे हार्ट फेलियर। आप लोग समझ गए ना, देखो क्या होता है हार्ट फेलियर। हार्ट फेलियर में हमारे जो हार्ट मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से या तो वो अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाती हैं या तो वो अच्छे से रिलैक्स नहीं हो पाती। अगर कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाती है तो उसको बोलते हैं सिस्टोलिक हार्ट फेलियर, अगर रिलैक्स नहीं हो पाती है तो उसको बोलते हैं हम लोग जो है डायस्टोलिक हार्ट फेलियर, ठीक है। और ये हमारा जो है राइट और लेफ्ट दोनों में से किसी भी साइड हो सकता है या फिर दोनों साइड हो सकता है। अच्छा एक चीज़ समझना, सबसे ज़्यादा हार्ट फेलियर हमें लेफ्ट वेंट्रिकल्स में ही देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल के भाई देखो क्या करता है, ये हमारा ब्लड जो है पूरी बॉडी में सप्लाई करता है। भाई ये तो हमारा ब्लड सिर्फ जो है पुल्मोनरी आर्टरी में सप्लाई करता है जहाँ से लंग्स में जाता है, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल हमारा ब्लड जो है ऑर्टा में सप्लाई करता है, यानी कि जो कि हमारी पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई करती है। तो इसके पास ना बहुत ज़्यादा वर्क होता है, जिसकी वजह से इसके फेल होने के चांसेज ही बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। और देखो क्या होता है ना कि जब एक बार ये फेल हो जाता है तो एट लास्ट में इसकी वजह से इसका फेल होना भी तय ही होता है, यानी ऐसा नहीं होता कि एट ये फेल हुआ तो ये बच जाएगा, एट लास्ट में ये भी फेल होगा ही होगा, ठीक है। तो हार्ट फेलियर का रिजल्ट जो है एंड रिजल्ट यही होता है कि बोथ साइडेड हार्ट फेलियर, ठीक है। बाकी बाकी आप लोग यहाँ पे I hope कि समझ ही गए होंगे। और कुछ हम लोग जो है इसके पीछे की एटियोलॉजी या फिर कॉजेज की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है हमारे यहाँ पे इस्केमिक हार्ट डिजीज या फिर कोरोनरी आर्टरी डिजीज। अब देखो वैसे तो हम लोग इसको जो है अभी बहुत डिटेल में पढ़ने ही वाले हैं, ठीक है, इसके बाद। बाकी अगर आप लोग थोड़ा सा देखना चाहो तो इस्केमिक हार्ट डिजीज, अच्छा नहीं देखो इसको हम लोग बहुत डिटेल में ही देखेंगे, ठीक है, तो इसके बारे में भी बात नहीं करते हैं। और बाकी HYPERTENSION देखो तो HYPERTENSION भाई सिंपल सी बात है कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा हार्ट पे, ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या होगा कि वो हमारे ब्लड प्रेशर जब बढ़ रहा है तो वो हमारे ब्लड वेसल्स को, ठीक है, और हार्ट हार्ट को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ठीक है, उसके अगेंस्ट में ज़्यादा कह सकते हो प्रेशर से काम करना पड़ेगा, जिसकी वजह से एट लास्ट में क्या होगा, वही चीज़ है कि हमारा हार्ट फेल हो जाएगा। देखो हम लोगों ने HYPERTENSION में भी देखा था कि HYPERTENSION की वजह से एट लास्ट में हार्ट फेल के चांसेस बढ़ जाते हैं, वही चीज़ है। बाकी हाई सोडियम डाइट तो भाई सिंपल सी बात है कि हम लोगों ने देखा एन ए प्लस के बढ़ने से क्या होता है, वाटर रीअब्जॉर्प्शन बढ़ता है, जिसकी वजह से ब्लड वॉल्यूम बढ़ता है। और जब ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ जाएगा, जैसे जब हमारा ब्लड का वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हार्ट की हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, और जितना ज़्यादा हार्ट को काम करना पड़ेगा उतना ही ज़्यादा तो हार्ट के फेल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यानी जब इसको ज़्यादा ब्लड एक बार में पंप करना पड़ेगा तो ये फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
बाकी वही चीज़ें कि हम लोगों ने सब चीज़ें देखी हैं कि डायबिटीज़ और ओवरवेट हो गया, स्मोकिंग हो गया, अल्कोहल, मायोकार्डाइटिस। मायोकार्डाइटिस ये क्या होता है? तो हम लोगों ने क्या देखा था कि हार्ट में हमारी जो हार्ट की वॉल है तीन टाइप की, मतलब तीन लेयर होती हैं, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम और पेरिकार्डियम। तो देखो मायोकार्डियम सबसे बीच की और सबसे कह सकते हो थिक लेयर होती है, सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर इस मायोकार्डियम में हमारा कोई इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, तो उसकी वजह से भी क्या होगा भाई, ये डैमेज हो जाएंगी। भाई यही तो है हार्ट की मसल्स, यही तो है हार्ट की वॉल, अगर यही तो डैमेज हो जाएगी तभी तो हमें हार्ट फेल हो जाएगा। तो इसी में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया तो उसकी वजह से क्या होगा भाई, हमारी हार्ट मसल्स डैमेज हो जाएंगी, तो मायोकार्डाइटिस हो जाएगा। या फिर एरिथमिया यानी कि इरेगुलर हार्ट बीट। तो ये सारी चीज़ें हमारे कुछ रीजन्स हो सकते हैं हमारे हार्ट फेलियर के, ठीक है। और बाकी हम लोग बात करें अपने जो है पैथोजेनेसिस यानी कि किस तरीके से हमारा हार्ट फेलियर हो सकता है। तो यहाँ पे देखो कि हार्ट फेलियर को भी हम लोग जो है बहुत अलग अलग तरीके से बता सकते हैं कि हमारा जैसे failure of heart is frequently seen in elderly patients, यानी कि ज़्यादातर वैसे ये जो है ओल्ड एज पेशेंट्स में ही देखने को मिलता है। सफरिंग फ्रॉम Hypertension, ठीक है, Angina Pectoris. अब देखो ये सभी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे क्या क्या होते हैं। तो इन जो ऑलरेडी हार्ट की बहुत सारी बीमारियों से सफ़र कर रहे होते हैं उन्हीं को देखने को मिलता है ज़्यादातर, ठीक है। Following factors can be responsible for heart failure. तो कौन कौन से होते हैं? सबसे पहले हो जाता है हमारे यहाँ पे इंट्रिंसिक पंप फेलर। तो इंट्रिंसिक पंप फेलर में क्या होता है? The most common and most important cause of heart failure is weakening of ventricular muscles due to various disease. देखो यहाँ पे सिंपल सी बात है भाई कि हार्ट फेलियर हमारा कहाँ होता है, मोस्टली हमारा वेंट्रिकल्स की मसल्स में ही तो होता है। तो वेंट्रिकल्स मसल्स जब हमारी, अब देखो वेंट्रिकल्स मसल्स हमारी क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं, तो कैसे वीक होती हैं? Due to various diseases that leads to failure of efficient pumping of blood by heart. देखो यहाँ पे क्या होता है कि जब हमारे वेंट्रिकल्स या फिर कह सकते हो हार्ट में बहुत सारी कह सकते हो कोई प्रॉब्लम हो जाए, फिर बहुत सारी ऐसी डिजीज होती हैं जिसकी वजह से हमारी मसल्स जो है वीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा ब्लड पंपिंग कैपेसिटी रिड्यूस हो जाती है। अब ये कौन कौन सी बीमारियाँ हो सकती हैं? तो ये हो सकता है हमारा Ischemic Heart Disease, तो इसको हम लोग देखने वाले हैं। बाकी मायोकार्डाइटिस हम लोगों ने जैसा देखा मायोकार्डियम में इन्फेक्शन हो गया। और बेरी बेरी डिसऑर्डर, तो यहाँ पे भी हमारा जो है एक डिसऑर्डर होता है जिसमें हमारे विटामिन बी वन या फिर बी थ्री की कमी हो जाती है, ठीक है। और वेरियस किडनी, तो हम लोगों ने देखा है कि किडनी डिजीज हमारे हार्ट प्रॉब्लम किस तरीके से कॉज कर सकती हैं। तो इस तरीके से हमारा जो है हार्ट फेलियर हो सकता है। बाकी हम लोग जो है बात करें तो इंक्रीज्ड वर्कलोड ऑन हार्ट, ठीक है, तो an increase in the workload on heart can also be a major cause of heart failure. यानी कि देखो अगर हमारे हार्ट पे बहुत ज़्यादा वर्कलोड बढ़ जा रहा है, ठीक है, यानी अगर हमारे हार्ट को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ रहा है अचानक से, तो उसकी वजह से भी क्या होगा, एट लास्ट में हार्ट फेल हो सकता है। अब ये वर्कलोड क्यों बढ़ सकता है? या तो इंक्रीज प्रेशर लोड, यानी कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए उसकी वजह से हो सकता है, या फिर इंक्रीज वॉल्यूम लोड, या फिर हमारा ब्लड वॉल्यूम अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो उसकी वजह से भी वर्कलोड बढ़ सकता है। देखो सिंपल सी बात है, ज़्यादा वॉल्यूम होगा तो ज़्यादा पंप करना पड़ेगा इसको, ठीक है, तो ब्लड प्रेशर बढ़ गया ना, वर्कलोड बढ़ गया, और प्रेशर, और अगर बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ गया तो उसकी वजह से भी वर्कलोड बढ़ जाएगा, तो इसकी वजह से भी हमें हार्ट फेलियर हो सकता है।
बाकी यहाँ पे देखो ये जो इंट्रिंसिक पंप फेलर है ना, इसको ही हम लोग थोड़ा सा अगर डिटेल में देखें, ठीक है, तो कैसे ये हमारा जो है होता है, तो और कैसे ये हमारा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर जाता है, ठीक है, हमारे हार्ट प्रॉब्लम में। तो यहाँ पे देखो improper pump functioning can leads to heart failure through following mechanism. तो देखो इम्प्रॉपर पंप फंक्शनिंग से क्या क्या हो सकता है, जैसे अगर हमारा पंप जो है अच्छे से काम नहीं कर रहा है, ठीक है, अगर हमारा हार्ट जो है पंप अच्छे से नहीं कर रहा है तो उसकी वजह से हार्ट फेलर कैसे होता है। तो देखो इम्प्रॉपर पंप फंक्शनिंग सबसे पहले क्या होता है हमारा डिक्रीज्ड इन आर्टेरियल प्रेशर। देखो एक चीज़ समझना कि जैसे जब हमारा जहाँ पे क्या है कि जब हमारा हार्ट ब्लड को अच्छे से पंप नहीं कर पाएगा तो हमारा जो आर्टरी है वहाँ पे ब्लड अच्छे से जाएगा नहीं। तो जब हमारे आर्टरी में ब्लड अच्छे से जाएगा नहीं तो हमारा जो आर्टरी का ब्लड प्रेशर है, ठीक है, वो क्या होगा, आर्टेरियल जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो जब आर्टरी का प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा तो इसकी वजह से क्या होगा, डिस्टर्बेंस इन किडनी फंक्शनिंग। भाई देखो एक चीज़ समझो, ये आर्टरी ही तो हमारे पूरे बॉडी को ब्लड सप्लाई कर रही है, तो जब आर्टरी का ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा, हमारे बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं, ठीक है, सबको ब्लड सप्लाई कह सकते हो थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगी, जिसकी जिसमें किडनी भी इन्वॉल्व होगा, ठीक है। और जब हमारे किडनी में जो है डिस्टर्बेंस आ जाएगी तो यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा एक्टिवेशन ऑफ रास सिस्टम। देखो किडनी ही तो रेनिन को रिलीज करता है, और रेनिन क्या होता है, रेनिन हम लोगों ने देखा कि रेनिन हमारा एंजियोटेंसिनोजन के साथ मिलके हमारा रास सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम। और इसकी वजह से भाई क्या होगा, इसकी वजह से हमारा इंक्रीज्ड वाटर रीअब्जॉर्प्शन, जहाँ से वाटर रीअब्जॉर्प्शन बढ़ जाएगा। अब भाई सिंपल है, वाटर रीअब्जॉर्प्शन बढ़ेगा तो हमारा ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा, ब्लड वॉल्यूम अगर हमारा बढ़ा तो हमारा क्या होगा, हमारा जो है प्री लोड बढ़ेगा। भाई देखो प्री लोड हम लोगों ने क्या देखा कि हमारे वेंट्रिकल्स में एंड टाइम में जो है कितना हमारा ब्लड होता है, तो जितना ज़्यादा ब्लड होगा, ठीक है, उतना ज़्यादा हमारे वेंट्रिकल्स को काम करना पड़ेगा, तो प्रीलोड बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, इंक्रीज्ड कार्डियक वर्कलोड, जिसकी वजह से वर्कलोड बढ़ेगा, और उसकी वजह से एट लास्ट में क्या होगा, हार्ट फेलर के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। और इसकी वजह से देखो एक और चीज़ हो सकती है, मतलब कह सकते हो दोनों ही चीज़ें लगभग जो है साथ साथ में ही देखने को मिल जाती हैं कि इम्प्रॉपर फंक्शन की क्या होगा, जिसकी वजह से इंक्रीज्ड इन वेनस प्रेशर, यानी कि देखो आर्टरी का प्रेशर तो डिक्रीज हो गया, लेकिन जब हमारा पंप अच्छे से ब्लड अच्छे से पंप ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है, हार्ट, तो देखो आर्टरी तो जो when veins है, ठीक है, तो वेन्स में जो हमारा ब्लड है उन पे प्रेशर बढ़ जाएगा, क्योंकि भाई जब ये अच्छे से ब्लड को निकाल ही नहीं पा रहा है तो ब्लड को ये लेगा कैसे हार्ट, ठीक है, क्योंकि वेन से तो ब्लड हमारा हार्ट में आता है, तो जब ब्लड हार्ट में आएगा नहीं अच्छे से तो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा वेन्स है उसमें ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। अब इसकी वजह से क्या होगा कि हमारी बॉडी में कुछ जो है प्रेशर प्रेशर सेंसिटिव रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, जो कि प्रेशर को सेंस करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं बैरो रिसेप्टर्स। तो वहाँ पे क्या हो जाएंगे, वो एक्टिवेट हो जाएंगे। अच्छा देखो बैरो रिसेप्टर्स हमारे जो है आर्टरी प्रेशर के डिक्रीज होने से भी एक्टिवेट होंगे, ठीक है, तो इसको आप लोग यहाँ से भी जोड़ सकते हो, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा, एक्टिवेशन ऑफ बैरो रिसेप्टर्स, जो कि क्या करेंगे, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन। अब देखो ये बैरो रिसेप्टर्स जब एक्टिवेट होते हैं, ठीक है, तो इनको जब भी कुछ लगता है कि प्रेशर में प्रॉब्लम वगैरह होती है, तो ये जो है जनरली हमारा वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन यानी कि वेसल्स को कह सकते हो नैरो करने का काम कर देते हैं। अब जब वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन बढ़ जाता है, ठीक है, तो भाई जब ब्लड वेसल्स हमारी जो है नैरो हो गई तो सिंपली आप लोग कह सकते हो कि HYPERTENSION यानी ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। अब इसकी वजह से देखो क्या हुआ, इसकी वजह से हमारा आफ्टर लोड बढ़ जाता है। अभी आफ्टर लोड क्या होता है, देखो आफ्टर लोड देखो यहाँ पे क्या होता है, amount of pressure required during contraction to eject the blood from left ventricle to aorta. देखो यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा में ब्लड भेजने के लिए कितना हमें जो है प्रेशर रिक्वायर्ड होता है, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं आफ्टर लोड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन की वजह से देखो जैसे जब ब्लड वेसल्स यहाँ पे कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगे तो इनमें जो हमारा जो कह सकते हो प्रेशर होता है, जैसे आफ्टर लोड क्या होता है, अमाउंट ऑफ प्रेशर। तो जब ब्लड वेसल्स हमारी कॉन्ट्रैक्ट हो गई तो जो अमाउंट ऑफ प्रेशर लग रहा है वो भी तो बढ़ जाएगा, और जिसकी वजह से क्या होगा, इंक्रीज आफ्टर लोड, जिसकी वजह से एट लास्ट में क्या हो जाएगा, कार्डियक वर्कलोड बढ़ेगा और हमारा हार्ट फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो देखो इस तरीके से जो है हमें जो है हार्ट फेलियर का मैकेनिज्म देखने को मिलता है। I hope कि आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे, ठीक है। और अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कुछ अपने साइन एंड सिम्टम्स के बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहला आ जाता है हमारे यहाँ पे चेस्ट पेन, ठीक है। फिर हमारा जो है देखो अब इस चीज़ को हम बहुत डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करेंगे, आप लोग समझ ही चुके हो कि भाई चेस्ट पेन हो जाएगा, फटीग थकावट देखने को मिलेगी और हार्ट बीट इरेगुलर हो जाएगी। देखो एक चीज़ समझो कि यहाँ पे जितनी भी हार्ट प्रॉब्लम्स हैं वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से लिंक ही होती हैं, तो उनके जो साइन एंड सिम्टम्स हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, ट्रीटमेंट भी है, ठीक है, ये सब लगभग लगभग सेम ही होता है, ठीक है। तो आप लोग एक का याद कर लो तो बाकी में भी आप लोग थोड़ा सा उसी चीज़ को लिख सकते हो, एक दो चीज़ें कम ज़्यादा करके। बाकी headache, blurred vision, cough, shortness of breath, swelling. तो स्वेलिंग आप लोग को यहाँ पे एक नया वर्ड देखने को मिल रहा होगा। देखो स्वेलिंग मतलब क्या है, स्वेलिंग कैसे होती है, स्वेलिंग मतलब सबसे पहले सूजन होती है। सूजन मतलब कैसे हो जाती है, देखो यहाँ पे जब भी हार्ट फेल होता है तो क्या होता है, या तो कॉन्ट्रैक्शन फेलिंग होती है तो रिलैक्सेशन। तो अगर मान लो हमारा जो हार्ट है, ठीक है, तो मान लो ये राइट वेंट्रिकल्स है, अगर ये मान लो अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स नहीं हो पा रहे हैं तो ये जो यहाँ पे देखो ये राइट वेंट्रिकल में ब्लड कहाँ से आता है, राइट एट्रियम में, और राइट एट्रियम में ब्लड कहाँ से आता है, वेना कावा में, वेना कावा से। और वेना कावा में ब्लड कहाँ से आता है, बॉडी से ना। तो बॉडी के जिन भी पार्ट से हमारा ब्लड जो हार्ट में आ रहा है, तो जब हमारा हार्ट जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं जब वो ब्लड को रिसीव ही नहीं कर पाएंगे अच्छे से, ठीक है, तो हमारा ब्लड क्या होगा कि ब्लड की सब ब्लड जो हमारा आ रहा है बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से, ठीक है, वो वापस जाने लगेगा, यानी कि ब्लड का कह सकते हो रिफ्लक्स होना चालू हो जाएगा। तो जब रिफ्लक्स होगा तो क्या होगा कि बॉडी की ज़्यादातर जो है ब्लड हमारा जो है नीचे वाले जो बॉडी पार्ट्स हैं उनमें जाके ब्लड क्या होगा, इकट्ठा होना चालू हो जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से जो है जो भी हमारे ऑर्गन्स हैं, जैसे मोस्टली यहाँ पे लेग्स हो गए और कुछ हमारे एब्डोमिनल पार्ट्स हो गए, वहाँ पे हमें जो है स्वेलिंग देखने को मिल सकती है। और बाकी वही है कि कॉम्प्लिकेशंस हमारा क्या हो गया, जैसे किडनी डैमेज हो, lungs disorder, heart attack, liver damage, heart valve problems, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। अब भाई देखो लंग्स, लंग्स कैसे डैमेज हो सकते हैं, जब हमारा यहाँ पे जो है ये ब्लड को सप्लाई अच्छे से करेगा ही नहीं, ठीक है, या फिर कह सकते हो लेगा ही नहीं, तो एट लास्ट में देखो ब्लड कहाँ जाता है, यहाँ से हमारा पुल्मोनरी आर्टरी से हमारा लंग्स में ही तो ब्लड जाता है, तो यहाँ पे लंग्स में जाएगा नहीं अच्छे से, ठीक है, या फिर कह सकते हो लंग्स से जो है आएगा नहीं, तो वही सारी चीज़ें, क्योंकि देखो आता भी यहाँ पे लंग्स में ही है, लंग्स से ही ब्लड है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। बाकी और ट्रीटमेंट और मैनेजमेंट की बात करें तो वही है, नॉन फार्माकोलॉजिकल हो गया हमारा, एक्सरसाइज, स्मोकिंग वगैरह बिल्कुल नहीं करनी है, बाकी healthy diet, proper life style. और फार्माकोलॉजिकल की बात करें तो हमारा कुछ बीटा ब्लॉकर्स हो गए, तो ये सब फार्मा फार्माकोलॉजी में बहुत डिटेल में पढ़ोगे। बाकी एस इनहिबिटर्स तो भाई वही है कि एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। और डायूरेटिक्स यानी वही है कि अगर ब्लड वॉल्यूम बढ़ गया तो डायूरेटिक्स यानी कि यूरिनेशन का अमाउंट बढ़ा दो। वैसोडायलेटर्स यानी कि वही है, वैसो कंस्ट्रिक्शन हो गया तो वैसोडायलेटर्स दे दो, तो यही सब चीज़ें हैं। और अब हम लोग यहाँ पे फाइनली बात करते हैं अपने लास्ट पार्ट की, जो कि हमारा इस्केमिक हार्ट डिजीज। अब देखो आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हो कि लास्ट मतलब बाकी कहाँ गए Angina Pectoris, तो देखो ये सब ना इस्केमिक हार्ट डिजीज़ के ही टाइप होते हैं, अलग से इनको अलग से नहीं होता है, लेकिन इनको यहाँ पे आपके सिलेबस में थोड़ा सा अलग से दे दिया गया है, बट इनको हम लोग को यहाँ पे एक साथ में ही पढ़ना है, क्योंकि ये सब एक बिल्कुल बिल्कुल कनेक्टेड है, ठीक है। मतलब अभी हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, जैसे इस्केमिक हार्ट डिजीज़, तो इसको सबसे पहली बात हम लोग यहाँ पे कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ के नाम से भी जानते हैं। अब ये कोरोनरी आर्टरी आखिर ये क्या नई चीज़ है, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझना। देखो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि भाई हमारा जो हार्ट है ये हमारा जो है ब्लड को पूरी बॉडी में सप्लाई कर रहा है, ठीक है, हमारे ऑर्टा के थ्रू। अब भाई देखो हार्ट जो हमारा इतना इंपॉर्टेंट काम कर रहा है कि हमारी पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई कर रहा है, तो हार्ट इतना काम कर कैसे पा रहा है? भाई हार्ट को भी तो कुछ यहाँ पे न्यूट्रिएंट्स चाहिए होंगे, हार्ट को भी तो कुछ एनर्जी चाहिए होगी, हार्ट को भी तो कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, तो हार्ट को कैसे मिल रही हैं? तो क्या हार्ट को ब्लड सप्लाई की जरूरत नहीं है? भाई हार्ट को भी तो ज़रूरत है। तो यहाँ पे हार्ट को कौन सी ब्लड वेसल्स या फिर कह सकते हो कौन सी आर्टरी ब्लड सप्लाई करती है जिसकी वजह से ये इतना इंपॉर्टेंट काम कर पाता है? तो यहाँ पे आता है हमारा यहाँ पे कोरोनरी आर्टरी। तो कोरोनरी आर्टरी हमारी क्या होती है? कोरोनरी आर्टरी हमारी वो आर्टरी होती है जो कि हमारे हार्ट को ब्लड सप्लाई करती हैं। देखो भाई बहुत ही लॉजिकल सी चीज़ है कि भाई हमारा जो हार्ट है वो पूरी बॉडी को जो ब्लड सप्लाई कर रहा है, तो क्या है वो खुद को नहीं सप्लाई करेगा? तो खुद को भी तो करेगा ना। तो खुद को ये हमारे कैसे करता है? हमारे कोरोनरी आर्टरी के थ्रू, ठीक है। यहाँ पे ऑर्टा से ही हमारी कुछ ओपनिंग्स होती हैं जो कि हमारी होती हैं कोरोनरी आर्टरी। तो ये हमारे पूरे हार्ट में फैली होती हैं और पूरे हार्ट को मसल्स को ब्लड सप्लाई, जितना भी न्यूट्रिएंट्स होता है, जितना भी ऑक्सीजन होता है, वो सब हमारा सप्लाई करने का काम हमारा कोरोनरी आर्टरी करती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको कोरोनरी आर्टरी डिजीज क्यों बोला जाता है? यानी यहाँ पे क्या होगा भाई, हमारे कोरोनरी आर्टरी में ही कुछ प्रॉब्लम होगी, तो अभी हम लोग देखेंगे कैसे होगी। It is a condition in which supply of oxygen to the muscles of heart get reduced. देखो इस्केमिक हार्ट डिजीज, इस्केमिया का मतलब ही होता है लॉस ऑफ ब्लड सप्लाई। अब देखो अगर ब्लड सप्लाई का लॉस होगा तो ब्लड से ही तो ऑक्सीजन सप्लाई होती है, यानी अब ऑक्सीजन सप्लाई का भी लॉस हो जाएगा।
तो अल्टीमेटली क्या होता है कि यहाँ पे हमारा जो है कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है कि जो हमारा हार्ट की मसल्स हैं उनको यहाँ पे ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। और ब्लड सप्लाई करता कौन है? कोरोनरी आर्टरी, यानी कोरोनरी आर्टरी में कुछ प्रॉब्लम होगी तभी तो ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। तो वही चीज़ है, इसीलिए इसको बोलते हैं कोरोनरी आर्टरी डिजीज। अब कैसे होती है, क्यों कम हो जाती है, वो हम लोग देखेंगे अभी, ठीक है। बाकी इसको यहाँ पे IHD या फिर CAD, तो शॉर्ट फॉर्म है IHD मतलब Ischemic Heart Disease, CAD मतलब coronary artery disease. Develops when coronary artery become diseased और डैमेज, यानी ये कब होता है? जब हमारी कोरोनरी आर्टरी के अंदर कोई डैमेज या फिर कोई डिजीज देखने को मिल जाती है, ठीक है। इन IHD यानी in ischemic heart disease blood supply reduced according to demand of myocardium. देखो यहाँ पे मैंने जैसा आप लोग को स्टार्टिंग में ही बताया कि हमारी हार्ट वॉल तीन टाइप की होती है, जिसमें से मायोकार्डियम हमारी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे Ischemic Heart Disease में क्या होता है कि जो हमारी मायोकार्डियम में ब्लड सप्लाई है वो रिड्यूस हो जाती है अकॉर्डिंग टू डिमांड, यानी मायोकार्डियम को जितनी डिमांड है उतनी ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती है, उतना न्यूट्रिएंट्स उतना ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से Ischemic Heart Disease डेवलप हो जाती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आखिर ये डेवलप होती कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, building of plaque and inflammation in arteries are the major causes of ischemic heart disease, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान से देखना, देखो इस चीज़ को समझ लो, उसके बाद आप लोग बस आराम से पूरा सब चीज़ें क्लियर है, ठीक है। बस ये लास्ट पार्ट है। यहाँ पे देखो अगर हम लोग इस कोरोनरी आर्टरी को थोड़ा सा जूम करके बनाए तो देखो ये भी हमारा एक सिंपल आर्टरी की तरह होगा जहाँ पे ब्लड फ्लो हो रहा होगा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगी, अगर मान लो इस आर्टरी में, ठीक है, अगर किसी तरीके से कुछ लिपिड्स या फिर कुछ फैट का डिपोजिशन हो जाए, ठीक है, यानी कुछ फैट्स इकट्ठा हो जाए, तो क्या होगा भाई, इस आर्टरी की नैरोइंग हो जाएगी, और नैरोइंग होने की वजह से क्या होगा, जो ब्लड सप्लाई आराम से हो रही थी उसमें प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी भाई, हमारा ब्लड प्रेशर यहाँ पे कह सकते हो इनके अंदर बढ़ेगा, जिसकी वजह से ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी। देखो एक चीज़ समझो कि भाई जब यहाँ पे ब्लड जब जब यहाँ पे कह सकते हो जगह ही नहीं ज़्यादा बच रही है तो ब्लड सप्लाई रिड्यूस होगी कि नहीं होगी, वही चीज़ है यहाँ पे। इसीलिए एक रीज़न ये हो सकता है कि कुछ हमारा लिपिड या फैट डिपोजिशन हो जाए, और एक रीज़न हमारा और क्या हो सकता है कि मान लो किसी वजह से, ठीक है, मतलब बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं जिसकी वजह से जो हमारी कोरोनरी आर्टरी है उसकी जो कह सकते हो कि जो हमारी वॉल है, ठीक है, अगर वो हमारी डैमेज हो जाए, यानी कि वो हमारी थोड़ी सी रप्चर हो जाए, ठीक है, उसके अंदर कुछ हमारा कह सकते हो प्रॉब्लम हो जाए, तो उसकी वजह से क्या होता है भाई, अब आप लोग को जो है इस चीज़ के बारे में जब पता होगा, ब्लड क्लॉटिंग के बारे में अगर आप लोग जानते होंगे तो ब्लड क्लॉटिंग क्या होती है, जब भी हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर कोई डैमेज आता है तो हमारा ब्लड क्लॉटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो अगर मान लो हमारी कोरोनरी आर्टरी के अंदर कोई भी डैमेज हुआ तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा ब्लड क्लॉटिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब ब्लड क्लॉटिंग के अंदर भाई क्या होता है, ब्लड क्लॉटिंग के अंदर हमारे बहुत सारे प्लेटलेट्स और बहुत सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स और बहुत सारे कह सकते हो कि WBC जाके इकट्ठा होके क्या होती है, इकट्ठा हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पर जो है एक टाइप का प्लैक फॉर्मेशन हो जाता है। तो देखो इन सभी मैकेनिज्म के थ्रू क्या होगा भाई, हमारे कोरोनरी आर्टरी में जो ब्लड सप्लाई है वो यहाँ पे अल्टीमेटली रिड्यूस हो जाएगी, जिसकी वजह से ऑक्सीजन सप्लाई कम हो जाएगी।
और इसी की वजह से हमें जो है Ischemic Heart Disease देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो वही चीज़ है कि building of plaque and inflammation in arteries. देखो इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तभी इस चीज़ को समझ पाओगे कि जब भी हमारा क्या होता है कि हमारी ब्लड सेल्स में कुछ भी डैमेज वगैरह होता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है भाई, हमारा इम्यून रिस्पॉन्स या फिर कह सकते हो इन्फ्लामेशन स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है जो हमारा accumulation of white blood cells है, ठीक है। तो अब देखो वो चीज़ यही है ना कि ब्लड क्लॉटिंग की वजह से भी हो सकता है, इन्फ्लामेशन की वजह से भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हमारी एट लास्ट में क्या कर सकती हैं कि जो है major cause of ischemic heart disease, जिसकी वजह से हार्ट डिजीज हो सकती है। बाकी यहाँ पे बात करें तो ischemic heart disease is further responsible for following heart disease as follows. तो यहाँ पे देखो इस चीज़ को आप लोग को ध्यान से समझना पड़ेगा कि Ischemic Heart Disease की वजह से ही हमें Angina Pectoris, Myocardial Infarction और atherosclerosis देखने को मिलता है। यानी ये तीनों जो है कह सकते हो Ischemic Heart Disease का ही एक टाइप है, यानी कुछ ऐसा नहीं कि ये तीनों कुछ अलग टाइप की डिजीज है। इन तीनों का मैकेनिज्म और Ischemic Heart Disease का मैकेनिज्म, सबका मैकेनिज्म बिल्कुल ही यहाँ पे सेम होता है, सबके कॉजेज सेम होते हैं, सबके सिम्टम सेम होते हैं। तो मतलब यही है कि ना इसमें सीवियरिटी डिपेंड करती है कि अगर बहुत सीवियर कंडीशन हो गई तो Myocardial infarction हो गया, थोड़ा स्टार्टिंग है तो मायो atherosclerosis हो गया, थोड़ा माइल्ड में है तो Angina Pectoris हो गया। तो ये कंडीशंस पर डिपेंड करती है कि कंडीशन कितनी ज़्यादा सीवियर है। बाकी ये तीनों जो है लगभग लगभग हमारे सेम टाइप की ही मैकेनिज्म को फॉलो करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है ना कि आपके सिलेबस में इसको भी थोड़ा सा अलग से दिया गया है। तो अगर मान लो कभी आपके एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन आता है कि Angina Pectoris का आप लोग अलग से जो है पूरा एटियोलॉजी लिखिए, मैकेनिज्म लिखिए, तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है। बिल्कुल जैसे अभी हम लोग इन तीनों को देख ही लेंगे थोड़ा थोड़ा, तो पहले आप लोग को इन तीनों का बेसिक इंट्रोडक्शन लिख देना है। बाकी आप लोग को जो हम लोग अभी देखने वाले जितने भी कॉज है, जो भी पैथोजेनेसिस है, वो सब हमारी इन तीनों में फॉलो होगी। इन तीनों में आप लोग आराम से लिख के आ सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने Angina Pectoris के बारे में। तो देखो एंजाइना, एंजाइना वर्ड अगर आप लोगों ने कभी सुना हो तो एंजाइना को जो है चेस्ट पेन के लिए यूज किया जाता है। तो angina is a term used for chest pain caused by reduced blood flow to the heart muscles, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है कि भाई वही चीज़ है कि हमारा जो है एंजाइना का मतलब ये होता है कि चेस्ट पेन हो जाना, ठीक है। अब ये चेस्ट पेन किस वजह से होता है? Caused by reduced blood flow to the heart muscles, यानी कि जब हमारे हार्ट की मसल्स को ब्लड वेसल्स जो है रिड्यूस्ड ब्लड फ्लो यानी कि ब्लड ब्लड अच्छे से नहीं मिल पाता है, तभी हमारा एंजाइना देखने को मिलता है। तो भाई वही चीज़ तो है, यहाँ पे क्या होता है, ये क्यों हो सकता है भाई, ये हमारा कोरोनरी आर्टरी डिजीज की वजह से ही तो होगा, तो वही चीज़ है। बाकी it is a symptom और complication of coronary artery disease, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। बाकी it is a condition that arised when there is imbalance between the demand for oxygen and its supply to myocardium. तो भाई वही तो बता रहा है कि मायोकार्डियम यानी कि इस हार्ट की जो कह सकते हो मिडिल लेयर होती है, उसके उसके अंदर जब हमारी ऑक्सीजन सप्लाई और डिमांड में एक इम्बैलेंस हो जाता है, यानी जितनी जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई नहीं हो पाती है, ठीक है, तभी हमारा क्या होता है, हमारा Angina Pectoris देखने को मिलता है। अब Angina Pectoris की बात करें तो ये भी हमारा जो है तीन टाइप का देखने को मिलता है, पहला स्टेबल, दूसरा अनस्टेबल, थर्ड हो गया वेरिएंट।
तो अब आप लोग इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्टेबल एंजाइना के बारे में। तो इसको हम लोग यहाँ पे क्रॉनिक एंजाइना के नाम से भी जानते हैं। बाकी it generally occurs when heart is working harder than it works in normal condition. देखो ये स्टेबल एंजाइना क्या होता है कि देखो एंजाइना मतलब चेस्ट पेन, सिंपल सी बात है। तो जो स्टेबल एंजाइना का जो चेस्ट पेन होता है वो जनरली मतलब नॉर्मल नहीं देखने को मिलता है, नॉर्मली कोई भी पेन नहीं होगा। लेकिन जब आप लोग कुछ ऐसा काम करोगे जो कि जिसमें हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, जैसे अगर मान लो कुछ हैवी एक्सरसाइज कर रहे हो, जैसे कार्डियो वगैरह कर रहे हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम कार्डियो, तो उसमें क्या होगा, हार्ट को ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि हार्ट की जो ब्लड सप्लाई है, तो हार्ट जब ज़्यादा वर्क करेगा तो ज़्यादा ब्लड सप्लाई चाहिए, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है ही है, जिसकी वजह से क्या होगा, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी और हमें जो है थोड़ा सा चेस्ट पेन देखने को मिलेगा। ना ये होता कैसे, it occurs due to building of plaque और फैट डिपोजिशन इन कोरोनरी आर्टरीज। यानी यहाँ पे क्या होता है कि जो हमारे कुछ लिपिड्स हो सकते हैं, ठीक है, तो वो डिपोजिशन हो जाते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं होता है कि एकदम ब्लॉक हो जाए, बस थोड़ा सा कह सकते हो पार्शियल ब्लॉकेज होता है, ठीक है, जिसकी वजह से नॉर्मली तो कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा हाई वर्कआउट करोगे तो हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। Now pain of stable angina relieved by proper rest और मेडिकेशन, यानी कि प्रॉपर आराम आराम करने से इसका जो पेन होता है वो चला भी जाता है, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने सेकेंड टाइप की, जो कि हमारा यहाँ पे अनस्टेबल एंजाइना। तो अब देखो ये अनस्टेबल एंजाइना में क्या होता है, the pain of unstable angina occurs even during period of rest, sleeping और सडनली। यानी ये थोड़ा सा खतरनाक होता है। ये हमारा क्या होता है कि ये रेस्ट में भी देखने को मिल सकता है और सोते समय या फिर सडनली मतलब अचानक से इसका पेन उठ जाता है। अब it is considered more serious than stable because as rest और medication is not enough for its relief. देखो स्टेबल में हम लोगों ने क्या देखा कि आराम करने से, रेस्ट लेने से ठीक हो जाता है, लेकिन यहाँ पे इसका जो पेन होता है अगर स्टार्ट हुआ तो रेस्ट वेस्ट लेने से नहीं ठीक होता है। It generally occurs due to rupturing of coronary artery. यानी ये क्या होता है, ये तब होता है जब हमारी कोरोनरी आर्टरी डैमेज हो जाती है, यानी इसके अंदर कुछ रप्चर हो जाता है। तो जैसे मैंने बताया रप्चरिंग होगी तो क्या होगा, या तो ब्लड क्लॉटिंग हो जाएगी या तो इन्फ्लामेशन वगैरह हो जाएगा, तो उसी की वजह से क्या होगा, उसी की वजह से बहुत ज़्यादा प्लेक फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही कह सकते हो हमारा जो है मास डेवलप हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा ब्लड ब्लॉकेज हो जाएगा। और बाकी हम लोग बात करें वेरिएंट एंजाइना की, तो यहाँ पे क्या होगा, it is a rare type of angina, यानी कि ये थोड़ा सा रेयर होता है। बाकी it's pain generally occurs at resting, यानी कि इसका जो पेन है ना, जैसे एंजाइना के जो बाकी दोनों हम लोगों ने देखे उसका पेन नॉर्मली क्या होता है कि एक्टिव पीरियड में ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन ये रेस्टिंग स्टेज में, यानी कि जैसे आप लोग आराम कर रहे हो तब हो रहा है, ठीक है, तो काफ़ी एक रेयर हो जाता है। और it occurs due to narrowing of coronary artery. और देखो ये क्या होता है, ये तब होता है जब किसी वजह से हमारी कोरोनरी आर्टरी हमारी, बाकी हम लोग बात करें तो यहाँ पे जो है दिस नैरोइंग और spasm leads to decrease blood flow. अब देखो चूंकि अगर हमारी आर्टरी नैरो हो गई, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा भाई, हमारा ब्लड फ्लो रिड्यूस हो जाएगा और यहाँ पे increase the risk of heart attack, जिसकी वजह से हमारा हार्ट अटैक के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो देखो ये हो गया हमारा Angina Pectoris और उसके टाइप्स। और अब हम लोग बात करते हैं अपने second type of ischemic heart disease की, जो कि हो जाता है हमारे यहाँ पे Myocardial infarction.
तो Myocardial infarction का मतलब क्या होता है, देखो इसका मतलब होता है, देखो यहाँ पे इन्फार्क्शन का मतलब ये होता है सबसे पहली बात कि डेथ ऑफ टिश्यूज, ठीक है, और मायोकार्डियल यानी कि मायोकार्डियम की, ठीक है, मायोकार्डियम यानी हार्ट की। तो the death of cardiac tissues due to disturb और less supply of blood is known as myocardial infarction. यानी कि जब भी हमारी ब्लड या ऑक्सीजन की सप्लाई इतनी ज़्यादा कम हो जाती है कि उसकी वजह से हमारी टिश्यू की डेथ होना चालू हो जाए, और टिश्यू भी किसकी, हमारे मायोकार्डियम की, तो उसी को हम लोग बोलते हैं Myocardial infarction. यानी यहाँ पे क्या होता है, देखो यहाँ पे भी वही चीज़ है कि हमारा ब्लड सप्लाई ही नहीं हो रही है, लेकिन इस यहाँ पे ब्लड सप्लाई कुछ ज़्यादा ही कम हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है हमारे टिश्यू ही जो है पूरी तरीके से डेथ होना चालू हो जाते हैं, और इसी को हम लोग यहाँ पे हार्ट अटैक के नाम से भी जानते हैं। तो देखो Myocardial infarction में क्या होता है बेसिकली, जैसे मान लो ये हमारी जो है कोरोनरी आर्टरी है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारा कुछ ज़्यादा ही प्लैक फॉर्मेशन हो गया कुछ, ठीक है, और ये इतना ज़्यादा हो गया कि इसने क्या किया कि इसने पूरी आर्टरी को ही ब्लॉक कर दिया, और जब पूरी आर्टरी ब्लॉक हो जाएगी तो भाई यहाँ पे तो पहले क्या हो रहा था कि हमारा ब्लड फ्लो थोड़ा सा रिड्यूस हुआ था, लेकिन यहाँ पे तो ब्लड फ्लो पूरा बंद ही हो जाएगा, और अगर पूरा बंद ही हो गया तो हमारे हार्ट की जो मसल्स हैं उनको क्या होगा, ब्लड सप्लाई नहीं मिलेगी, तो धीरे धीरे क्या होगा, जब ब्लड सप्लाई नहीं मिलेगी, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे, तो वो मरना चालू हो जाएंगे, यानी उनकी डेथ होना चालू हो जाएगी। और देखो टिश्यू डेथ को हम लोग क्या बोलते हैं, टिश्यू डेथ को हम लोग बोलते हैं नेक्रोसिस, ठीक है। तो it generally occurs due to prolong ischemic heart disease, यानी कि जब बहुत लंबे समय तक इस्केमिया हो जाता है, ठीक है, इसकी Ischemic Heart Disease होती है, तो हमें ये देखने को मिलता है। बाकी myocardial infarction can be described as irreversible death of heart cells due to ischemia, यानी कि इरिवर्सिबल यानी यहाँ पे अगर एक बार सेल्स मर गई तो वो दोबारा से कह सकते हो अलाइव नहीं होंगी, यानी जो है एक बार डेथ हो गई तो वो डेथ हो जाती है, ठीक है, तो इरिवर्सिबल होती है। बाकी यहाँ पे बात करें अपने टाइप्स ऑफ Myocardial infarction की, तो ये भी इनको भी हम लोग दो टाइप से बोल सकते हैं कि पहला हो गया ट्रांसम्यूरल, दूसरा हो गया नॉन ट्रांसम्यूरल। तो ट्रांसम्यूरल में क्या होता है, देखो बेसिकली ट्रांसम्यूरल में क्या होता है, in this type the affected muscle segment undergoes ischemic necrosis. Ischemic necrosis का मतलब है, नेक्रोसिस का मतलब जो है हमारा टिश्यू डेथ, ठीक है, और इस्केमिक का मतलब होता है वही कि हमारा जो है ब्लड सप्लाई ना ना मिलने के बारे, ठीक है, which extends from endocardium to epicardium through myocardium. देखो यहाँ पे क्या बता रहा है कि यहाँ पे जो हमारी सेल डेथ है वो सबसे पहले शुरू होती है हमारे कहाँ से, सबसे पहले हमारी शुरू होती है एंडोकार्डियम में, ठीक है, और ठीक है, तो और उसके बाद यहाँ पे जो है एंडोकार्डियम से ये हमारी पूरी एपिकार्डियम तक पहुँच जाती है मायोकार्डियम के थ्रू होते हुए, ठीक है। Now transmural M I refers to complete blockage of coronary artery. तो यहाँ पे देखो ट्रांसम्यूरल में क्या होता है कि यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे क्या होता है कि हमारा कुछ इतना ज़्यादा प्लेक इकट्ठा हो जाता है कि हमारी कंप्लीट ब्लॉकेज हो जाती है। यानी देखो यहाँ पे क्या है, इन सब में थोड़ी सी जगह तो है ब्लड पास होने के लिए, लेकिन इसमें क्या होता है कि इसमें पूरी कोई जगह ही नहीं बचती, यानी ब्लड पास ही नहीं हो पाता है। तो ये हो जाता है हमारा ट्रांसम्यूरल में। और नॉन ट्रांसम्यूरल में क्या होता है, in this time necrosis is limited to endocardium और मैक्सिमम टू मायोकार्डियम। यानी देखो यहाँ पे क्या बता रहा है कि जो हमारा नेक्रोसिस है वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारा एंडोकार्डियम या फिर मायोकार्डियम तक ही रहता है, वो हमारा एपिकार्डियम तक नहीं पहुँच पाता है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे जो है ये हमारा पार्शियल ब्लॉकेज, ठीक है, जब हमारा कह सकते हो कि बिल्कुल थोड़ा सा इस तरीके का ही माहौल हो जहाँ पे पूरी तरीके से ब्लॉक ना हो, जब पार्शियल ब्लॉकेज होता है तो हमारा हो जाता है नॉन ट्रांसम्यूरल Myocardial infarction, ठीक है। तो ये हो गया Myocardial infarction. और अब हम लोग फाइनली बात कर लेते हैं अपने atherosclerosis के बारे में। तो यहाँ पर देखो एथेरोस atherosclerosis ही तो हमारा सबसे मोर इम्पॉर्टेंट मैकेनिज्म होता है हमारे Ischemic Heart Disease का, यानी इसका तो मतलब ही होता है atherosclerosis is a condition where fatty deposits build up on the inner walls of arteries leading to narrowing and hardening of artery. यानी देखो इसका तो मतलब ही होता है कि बिल्डिंग जो है फैट डिपोजिशन, यानी कि ये जो फैटी सब्सटेंस है जो लिपिड डिपॉजिट हो रहे हैं इसी को हम लोग बोलते हैं atherosclerosis. atherosclerosis में बेसिकली होता क्या है कि बॉडी के जो लिपिड्स पार्ट होते हैं वो हमारी ब्लड वेसल्स में जाके इकट्ठा होना चालू हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारी ब्लड सप्लाई रिड्यूस हो जाती है। तो ये तो है ही है वही चीज़, ठीक है। बाकी the building of fats, cholesterol and other substance is termed as plaque, ठीक है। तो देखो ये जो हमारा फैट वगैरह ये जो सब सब मतलब जमा हो रहा है इसी को इसको हम लोग बोलते हैं प्लैक, ठीक है, प्लैक फॉर्मेशन। और बाकी this plaque can cause arteries to narrow and block the blood flow. अब देखो इसकी वजह से क्या होगा भाई, इसकी वजह से हमारी आर्टरी एट लास्ट में नैरो हो जाएंगी, मतलब जनरली इस तरीके से नैरो नहीं हो रही है लेकिन फिर भी जगह तो नैरो हो जा रही है ना, जिसकी वजह से क्या होगा हार्ट सप्लाई रिड्यूस हो जाती है, ठीक है, और ब्लड फ्लो ब्लॉक हो जाता है। बाकी atherosclerosis becomes the major cause of various other heart disease, यानी इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से ही हमें जो है हार्ट अटैक यानी कि Myocardial infarction, कोरोनरी आर्टरी, ये सब जो है इसी की वजह से ही तो होता है, मतलब atherosclerosis ही तो मेन हमारा ये चीज़ होती है। और अच्छा यहाँ पे देखो आप लोगों का जो सिलेबस है तो atherosclerosis के साथ एक चीज़ और दिया हुआ है आर्टेरियोस आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है भाई, ये सेम ही है, मतलब ये दोनों टॉपिक कुछ अलग नहीं है। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस का मतलब है कि हमारे आर्टरी में जो है फैट का डिपोजिशन होना जाना, और atherosclerosis का मतलब होता है कह सकते हो कि इसको हम लोग जो है कंप्लीट मतलब ब्लड वेसल्स के लिए जो है डिनोट करते हैं। तो वही चीज़ है कि आर्टेरियोस्क्लेरोसिस हमारा एक स्पेसिफिक टाइप हो गया, ठीक है, बाकी कुछ अलग नहीं है। और अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने कॉजेज, ठीक है। तो अब ये देखो, अब ये जो कॉजेज है ना ये सबके लिए वैलिड है, यानी इसको आप लोग यहाँ पे Angina Pectoris में भी लिख सकते हो, Ischemic Heart Disease अगर अलग से पूछा उसमें भी लिख सकते हो, ठीक है। और कोरोनरी आर्टरी डिजीज तो वो तो सेम ही नेम होता है, उसमें भी लिख सकते हो, Myocardial infarction में भी लिख सकते हो, और atherosclerosis में भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर ये चीज़ें अलग अलग पूछी जाती हैं तो आप लोग को यही कॉजेज सब में लिख के आने हैं। और कॉजेज की बात करें तो हमारा Hypertension हो गया और हाई कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। देखो कोलेस्ट्रॉल की वजह से क्या होगा, लिपिड्स का जो है कह सकते हो एक्यूमुलेशन बढ़ जाएगा, तो हाई कोलेस्ट्रॉल हो गया। और स्मोकिंग, अल्कोहल, ओबेसिटी, सब चीज़ें आप लोग को पता ही है, ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दी हैं। डायबिटीज़, एज, स्ट्रेस, जेनेटिक्स, ये सारी चीज़ें हमारी जो है कॉज कर सकती हैं atherosclerosis.
और अब हम लोग थोड़ा सा जो है डिस्कस करते हैं अपने पैथोजेनेसिस, यानी कि किस तरीके से हमारी जो जो है कह सकते हो इस्केमिक हार्ट डिजीज या फिर जितनी भी ये सारी हैं एंजाइना वगैरह कैसे देखने को मिलता है। तो देखो यहाँ पे क्या होता है मैकेनिज्म हमारा वेरियस एटियोलॉजिकल फैक्टर्स, यानी कि जो जो भी हम लोगों ने अभी देखे कि जिन जिन रीजन्स की वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसकी वजह से क्या होगा, various etiological factors leads to injury to endothelial cells that lines the blood vessels. यहाँ पे ध्यान से देखना, ये जो हमारी कोरोनरी आर्टरी है, ठीक है, तो कोरोनरी आर्टरी हमारी क्या एक ब्लड वेसल ही तो है। तो ब्लड वेसल्स की देखो यहाँ पे जैसे ये मान लो कोरोनरी आर्टरी है ना, तो इसकी जो इनर लाइनिंग है, यानी कि ये जो अंदर वाला जो पार्ट है, ठीक है, देखो अंदर वाले पार्ट को जैसे मान लो ये इसकी लेयर है, ठीक है, तो ये इनर वाले पार्ट को बोलते हैं हम लोग लाइनिंग, ठीक है। देखो ऊपर वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं कवरिंग और अंदर वाले पार्ट को बोलते हैं लाइनिंग। तो ये जो अंदर की लाइनिंग होती है ये हमारी किससे बनी होती है, एंडोथेलियल सेल से, ठीक है, एंडोथेलियल सेल से बनी होती है। तो यहाँ पे ये एंडोथेलियल सेल्स है, अगर ये हमारी जो है इंजर्ड हो जाती हैं तो यहाँ पे क्या होगा भाई, ये अगर इंजर्ड हुई तो ये हमारी रप्चर हो जाएंगी, डैमेज हो जाएंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, जैसे जब हमारी, अगर आप लोगों ने इन्फ्लामेशन पढ़ा हो तो इन्फ्लामेशन, देखो इन्फ्लामेशन हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट में ही डिस्कस किया है, उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि जब भी हमारा सेल डैमेज होता है, ठीक है, जब भी हमारे सेल को डैमेज होगा तो वहाँ पे इन्फ्लामेशन स्टार्ट हो जाएगा, या फिर इम्यून रिस्पॉन्स हम लोग बोलते हैं उसको बॉडी का। अब जब भी हमारा इन्फ्लामेशन स्टार्ट होगा तो हमारा क्या होगा, हमारा जो है एक्यूमुलेशन हो जाएगा किसका, accumulation of lipids, platelets and other clotting factors, ठीक है, तो इसका एक्यूमुलेशन स्टार्ट हो जाएगा। नाउ इसकी वजह से क्या होगा, हमारा जो है फॉर्मेशन ऑफ प्लैक स्टार्ट, यानी कि जब ये सारी चीज़ें इकट्ठा होंगी तो हमारा क्या होगा, एक जो है प्लैक का फॉर्मेशन हो जाएगा, और उसकी वजह से क्या होगा भाई, ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ ब्लड फ्लो, यानी कि हमारा जो है ब्लड फ्लो में रिड्यूस। अब भाई वही चीज़ है ना कि जब जैसे जैसे ये सब इकट्ठा हो जाएगा तो हमारा जो ब्लड है वो अच्छे से फ्लो नहीं हो पाएगा। बाकी इसकी वजह से क्या होगा, डिक्रीज इन ऑक्सीजन सप्लाई। भाई जब हमारा ब्लड फ्लो में सब ब्लड फ्लो की सप्लाई डिक्रीज हो गई तो ऑक्सीजन, क्योंकि देखो आप लोग को पता है ना कि ब्लड के अंदर जो हमारा आरबीसी होता है तो यही हमारा ऑक्सीजन को कैरी करता है ना, तो जब ये ब्लड की सप्लाई रिड्यूस हो जाएगी तो ऑक्सीजन सप्लाई भी रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होगा भाई, इसकी वजह से हमें जो है एट लास्ट में इस्केमिक हार्ट डिजीज या फिर कह सकते हो जो भी सारी, ठीक है, यानी इसकी वजह से एंजाइना भी इसी की वजह से, Myocardial infarction भी इसी की वजह से, और atherosclerosis भी इसी की वजह से देखने को मिल सकता है। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे pathogenesis of ischemic heart disease, ठीक है। एंड अब हम लोग फाइनली बात करते हैं अपने लास्ट पार्ट के बारे में, जो कि हमारे यहाँ पे साइन एंड सिम्टम्स। तो यहाँ पे कौन कौन से साइन एंड सिम्टम्स हो सकते हैं, तो यहाँ पे हमारा चेस्ट पेन हो सकता है, फटीग हो सकता है, एंजाइटी हो सकता है, हेडेक हो सकता है, shortness of breath, irregular heart beat, blurred vision, ये सारी चीज़ें हमें जो है अपने Angina Pectoris या फिर जो भी कह सकते हो इसके अंदर देखने को मिल सकती है। और कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो हमारा जो है Heart attack, heart failure, kidney failure, eye problems, various metabolic disorders, बहुत सारे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और ट्रीटमेंट की बात करें तो हमारा जो है नॉन फार्माकोलॉजिकल यानी बिना दवाओं की बात करें तो वही चीज़ है कि सब सेम है, देखो सब, ठीक है, क्योंकि सारी हार्ट बीमारियां कहीं ना कहीं एक दूसरे से लिंक ही होती हैं। अगर एक भी आपको हार्ट डिजीज़ होती है तो बाकी सारे हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, यानी यानी कि एक जो है बाकी सबको ट्रिगर करती है, तो लगभग सबका सेम ही होता है, ठीक है। जैसे नॉन फार्माकोलॉजिकल की बात करें तो exercise, healthy diet, no tobacco, ठीक है, हेल्दी लाइफ स्टाइल। फार्माकोलॉजिकल की बात करें तो एंटीकोगुलेंट्स, एंटीकोगुलेंट्स क्या होते हैं, जो कि ब्लड क्लॉटिंग को प्रिवेंट करते हैं, ठीक है, तो एंटीकोगुलेंट्स हो गया। बाकी बीटा ब्लॉकर्स हो गए, एस इनहिबिटर्स हम लोगों ने ऑलरेडी देखा, वैसोडाइलेटर्स, ठीक है। तो ये था हमारा यहाँ पे कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस का कंप्लीट लेक्चर। आई होप कि आप लोग यहाँ पे सारी बीमारियों के बारे में बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। और देखो यार, अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखी है, भले कई पार्ट में देखी हो या फिर एक बार में देखी है, अगर एक बार में देखी है तो मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बड़ी बात है आज के टाइम में। अगर आप लोग का अटेंशन स्पैम इतना अच्छा है कि आप लोगों ने एक बार में इतनी बड़ी वीडियो देख ली तो खैर बहुत मुश्किल है, बहुत कम लोगों ने देखी होगी। अगर किसी ने भी देखी है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताना, एट लास्ट मुझे पता तो चले कि कितने लोगों का अटेंशन इतना अच्छा है, ठीक है। तो बहुत अच्छी बात है अगर आप लोगों ने देखी। और बाकी यहाँ पे देखो, ये मतलब बहुत ज़्यादा एक हार्ड वर्किंग वीडियो थी। अगर आप लोग को थोड़ा सा इस वीडियो के पीछे मैं थोड़ा सा दिखाएं कि, तो यहाँ पे देखो 18 पेजेस का ये पूरा कंटेंट था। तो 18 पेजेस बनाने के पीछे जो हार्ड वर्क था वो तो था ही, बट उसके लिए उसके बाद भी आप लोग को समझाने के लिए मैंने कितने पेजेस बनाए ये देखो आप लोग, ठीक है। तो एक तो चलो ये हो गया, तो सिंपल था, इसमें तो कुछ नहीं था। बाकी ये, ठीक है, तो ये एक पेज, ये सब तो सिर्फ समझाने के लिए, ठीक है, इसका नोट से कोई लेना देना है ही नहीं, ठीक है। ये हो गया, फिर हमारा ये हो गया, ठीक है, फिर हमारा ये हो गया, और फिर हमारा सबसे इम्पोर्टेंट, ठीक है, तो ये हो गया, तो इसमें भी थोड़ा काफ़ी टाइम लगा। और उसके बाद ये वाला पेज हो गया। तो ये सारे मतलब इस तरीके से आठ पेजेस हम लोगों ने आपको सिर्फ समझाने के लिए बनाया, ठीक है, इसका नोट से कोई लेना देना नहीं है। तो आई होप कि आप लोग भी समझते हो कि आप लोग के लिए मुझे बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है। एंड एंड देखो गाइस, अगर आप लोग को पता हो तो मेरी मुझे बहुत सारे हेल्थ इशूज हो रखे हैं, ठीक है। फ़िलहाल currently I am suffering from I B S, still I am making videos just for you, ठीक है। और देखो मेन चीज़ ये ना कि हमारा इंटरेक्शन बहुत अच्छा तो नहीं रहा है, स्टार्टिंग से आप लोग मेरी ऑडियंस नहीं रहे हो, बट स्टिल अभी हम थोड़ा सा कंटिन्यू कर रहे हैं और आप लोग के लिए कर रहे हैं। और अभी थोड़ा सा हमारा एक इंटरेक्शन अच्छा नहीं बन पा रहा है, बट अगर आप लोग चाहोगे तो ज़रूर हम लोग काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन बिल्ड करेंगे। तो प्लीज़ अभी आप लोग न्यू न्यू स्टूडेंट्स हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट किया करो अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी या फिर वीडियो ख़राब लगी या फिर जैसा भी लगा, जो भी आप लोग का एक्सपीरियंस रहा, प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। क्योंकि उससे हमारा क्या होगा कि एक आप कह सकते हो कि well I am not considering myself as a teacher, but फिर भी एक टीचर स्टूडेंट का इंटरेक्शन बना रहेगा, ठीक है। तो आ, अच्छा लगता है ना कि आप भी कमेंट करते रहो, मुझे भी पता चले कि अगर मैं आप लोग के लिए इतना कर रहा हूँ तो आप लोग भी उस चीज़ की वैल्यू कर रहे हो, आप लोग को भी मेरे एफर्ट्स दिख रहे हैं। और मेन चीज़ ये है ना कि एक आप लोग अगर थोड़ा सा भी आप लोग की एक छोटी सी अप्रिशिएशन बहुत मैटर करती है, तो उस चीज़ से ना थोड़ा एक, एक मोटिवेशन मिलती है, हाँ कि हाँ चीज़ें कर रहे हो तो अच्छी बात है कि सामने वाला भी वैल्यू कर रहा है, और उससे थोड़ा सा एक एनर्जी बनी रहती है। वरना फिर ठीक है चलो हम वीडियो तो डालते रहेंगे, बट फिर शायद वो एनर्जी वो चीज़ें मेंटेन नहीं रहेंगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.